Hello everyone, I welcome you all to the amazing platform of PhysicsWallah. Today we are here to discuss the lecture number 6 of our chapter Coordination Compounds in our wonderful batch that is the Sankalp batch. और आपके बोर्ड्स के एग्जाम्स बहुत पास आने वाले हैं, इसलिए हमने सोचा कि हम आपका सैटरडे संडे भी एक लेक्चर लगवा दें ताकि संडे तक हम इस चैप्टर को डन करें, आपकी पूरी केमिस्ट्री को डन करें, है ना। तो सबसे पहले बेटा डिस्कस कर लेते हैं कि आज हम पढ़ने क्या वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं अपनी crystal field theory का पार्ट टू। लास्ट क्लास में बेटा मैंने crystal field theory आपको कराया था ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के लिए, है ना। आज हम किसके लिए डिस्कस करेंगे? आज हम डिस्कस करेंगे टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के लिए। टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस से बहुत ज़्यादा सवाल नहीं आते हैं और थोड़ा बहुत ही उसके बारे में आपको जानने की ज़रूरत है, बट एटलीस्ट जितना आपको मैम बता रही हैं उतना आपको करके जाना है, उतना आपको आना चाहिए। उसके बाद बेटा we are going to discuss the colour in the complexes, कि कॉम्प्लेक्सेस में कलर होते हैं और कलर होने के क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं, ये आपको डिस्कस करना है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि D and F block elements में कलर हम डिटेल में पढ़ेंगे coordination compounds चैप्टर में, करेक्ट, ये हमने डिस्कस करा था। और आपके लिए आज हम लेकर आए हैं कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस भी, कुछ क्वेश्चंस की भी बेटा प्रैक्टिस करेंगे। और अब उसके बाद एक लेक्चर और आएगा आपके पास, that will be the lecture number seven, जिसमें हम कंप्लीट आइसोमेरिज्म को डिस्कस करेंगे। आइसोमेरिज्म से जुड़ी हर चीज़ वी हैव टू डिस्कस, ठीक है। चलो अभी नेक्स्ट लेक्चर के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, बट एटलीस्ट तुम टेंशन में आते हो ना, मैम कितने लेक्चर लगेंगे, मैम कितने लेक्चर लगेंगे, इसलिए मैंने पहले ही तुम्हें बता दिया ताकि तुम शांति से इस लेक्चर को देखो और अब तक का सारा एकदम डन कर लो, और फिर उसके बाद एक ही लेक्चर बचेगा। अब बेटा तुम्हारे पास सैटरडे संडे का टाइम है, उसमें बिल्कुल अच्छे से पढ़ना, प्रॉपर टाइम टेबल बनाना, प्रॉपर अपना टारगेट सेट करना, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की पूरी NCERT निपटा देना, संडे को बैठना शाम को छः बजे NCERT को निपटाने के लिए, बारह बजे तक पूरी निपटा दोगे, इतनी मैं गारंटी लेती हूँ कि सवाल तुमसे सारे बन जाएंगे अगर तुमने सारे के सारे Lectures को बहुत अच्छे से देखा है तो। कुछ भी हमने छोड़ा नहीं है बेटा, तो I hope कि आप सब लोग कर लेंगे। जैसे ही आपका ख़त्म हो तो ज़रूर लिखिएगा कि यस मैम हमने अपना चैप्टर डन कर लिया है, ठीक है बेटा। चलो अब <clears throat> हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का concept, crystal field theory for the tetrahedral complexes, है ना बेटा। अब हमें डिस्कस करना है crystal field theory for the tetrahedral complexes. अब देखो बेटा ध्यान से सुनना है, आपने जो टेट्राहेड्रल जो आपने जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस हैं उसके अंदर सीएफटी को बहुत डीप में पढ़ा है, है ना, क्योंकि बेटा रिक्वायरमेंट वहाँ पर डीप में समझाने की थी तो मैंने टाइम लेके आराम से आपको पूरा डीप में समझाया है, ठीक है। लेकिन टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में भी बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर हम समझाने बैठे तो उसमें भी हम आपको बहुत डीप समझाएंगे, बट उसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि बोर्ड्स में उसके डीपनेस से कोई सवाल नहीं आता है। पर जितना मैं तुम्हारे सामने लिखूंगी, जितना मैं तुम्हें बताऊंगी, उतना बेटा ज़रूर तुम्हें करके जाना ही है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले तुम्हारा बनेगा बेटा यहाँ पर CFT डायग्राम। क्या बनेगा बेटा? सबसे पहले तुम्हारे पास बनेगा CFT डायग्राम। तुम्हें याद है बेटा, सबसे पहले हमारे पास होता था metal in the isolated field, फिर होता था बेटा metal in the symmetrically spherically symmetrical field, और फिर होता था बेटा हमारे पास कुछ ऐसा। पर अब तुम्हें थोड़ा सा चेंज दिखाई देगा, अब बेटा तुम्हें थोड़ा सा चेंज दिखाई देगा, ठीक है, ये बात ध्यान रहे। तो बेटा जो मैं इस टाइम पर आपके सामने बना रही हूं ये आपको सब आता है, है ना। यहां आपने क्या लिखा था बेटा? यहां आपने लिखा था फ्री मेटल आयन, है ना। क्या लिखा था बेटा आपने? आपने लिखा था फ्री मेटल आयन। सभी बच्चों को याद है क्या लिखा था बेटा? फ्री मेटल आयन। और यहां क्या लिखा था? Metal ion in spherically, metal ion बेटा इन स्फेरिकली सिमेट्रिकल फील्ड, है ना बेटा, स्फेरिकली सिमेट्रिकल फील्ड, है ना। सारे के सारे लीगेंड्स हमारे पास आ रहे थे। बस इतना फर्क है कि जब टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की हम बात कर रहे हैं, जब बेटा हम टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की बात कर रहे हैं तो हमारा कॉम्प्लेक्स कुछ एम ए फोर टाइप का होगा, जहां पर आपके पास जाहिर सी बात है कि जो लीगेंड्स होंगे, जाहिर सी बात है जो लीगेंड्स होंगे बेटा वो कितने होंगे? चार होंगे। लीगेंड्स कितने होंगे बेटा आपके पास? चार होंगे। चार लीगेंड्स बेटा आपके पास प्रेजेंट होंगे, ठीक है, ध्यान रहे। हम जरा इनके ऑर्बिटल्स भी बना लेते हैं बेटा, आप भी मेरे साथ साथ बनाएंगे डायग्राम। अब आपको एक बहुत बड़ा चेंज दिखाई देता है टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के CFT डायग्राम में। ध्यान से देखना है बेटा, सभी का ध्यान जो है ब्लैक बोर्ड पे बहुत अच्छे से होना चाहिए, ठीक है। अब एक बेटा आपके पास आता है ये लाइन, एक बेटा आपके पास आता है ये लाइन, ठीक है। एक डिस्टेंस होता है आपका यहां से लेके यहां तक का, और एक डिस्टेंस होता है बेटा आपका यहां से लेके यहां तक का। ये दो डिस्टेंस आपके पास रहते हैं, रहते हैं बेटा आपके पास ये दो डिस्टेंस। अब ध्यान रहे, इसको आप T2 बोलते हो और इसको आप E बोलते हो। हम यहाँ पर G वर्ड कभी नहीं लगाते, है ना। वहां पर आपके पास T2G नीचे था, EG ऊपर था। सबसे पहले टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स में याद रखना है, T2 तुम्हारा ऊपर चला जाता है, E तुम्हारा नीचे चला जाता है। इसका रीजन ना बेटा, इनके एंगल्स पे डिपेंड करता है। जैसे मैं आपको बता रही थी कि ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में लिगेंड क्योंकि उन ऑर्बिटल्स की तरफ से डायरेक्टली अप्रोच करता है, है ना, जो कि जिसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंटरन्यूक्लियर एक्सिस पे प्रेजेंट होती थी, तो वो ज़्यादा रिपल्जन फेस करते थे। यहाँ पे क्या है, जब लिगेंड आता है ना बेटा, तो वो आपके सारे के सारे टी टू जी ऑर्बिटल्स के साथ और ई जी के ऑर्बिटल्स के साथ एक एंगल पे आता है। तो जो टी टू जी वाले तीनों ऑर्बिटल्स होते हैं ना, उनसे उनका एंगल थोड़ा छोटा रहता है, वो उसके पास से गुजरते हुए होते जाता है। तो ये सब फिर क्या फेस करते हैं, ज़्यादा रिपल्जन फेस करते हैं, है ना। ऐसे समझ लो कि ये लीगेंड आ रहा है, इधर सारे टी टू जी वाले भाई बैठे हैं, इधर सारे ई जी वाले भाई बैठे हैं, है ना। ये कुछ ना कुछ एंगल जो है लीगेंड का अप्रोच इससे बना रहा है, कुछ ना कुछ अप्रोच इससे बना रहा है, तो ये थोड़ा इसके पास से होते हुए गुजरता है, है ना, लीगेंड इसके पास से होते हुए, और जबकि ई जी से उसका डिस्टेंस क्या रहता है, थोड़ा सा दूर रहता है। तो अगर लीगेंड आपका ई जी के सारे के सारे ऑर्बिटल्स यानी कि डी जेड स्क्वायर और D X square minus Y square से थोड़ा दूर रहेगा, है ना, तो इसका मतलब है कि उससे क्या फेस करेगा, लेस रिपल्जन फेस करेगा। ऐसा आप अपने दिमाग में कॉन्सेप्ट बना सकते हैं, बट स्टिल उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, never asked in the board examination. तो फोकस सिर्फ डायग्राम पे ही करना है, ठीक है। ये हो गया बेटा आपका डायग्राम। कौन कौन से ऑर्बिटल आते हैं, D X Y, D Y Z, और यहाँ क्या बेटा D X Z, D Z square, D X square minus Y square. अब आपका सवाल आना चाहिए कि मैम आपने यहाँ पर टी टू जी क्यों नहीं लिखा, आपने यहाँ पर ई जी क्यों नहीं लिखा, है ना बेटा। अब ध्यान रहे, आप कभी भी टेट्राहेड्रल के लिए टी टू जी या फिर ई जी नहीं लिखते हैं, आप उनके लिए लिखते हैं टी टू और ई लिखते हैं आप उनके लिए, क्योंकि बेटा ऐसा इसलिए टेट्राहेड्रल के लिए आप ऐसा लिखते हैं। अब क्या है बेटा, टेट्राहेड्रल जी का मतलब जो होता है ना बेटा, वो होता है जिरेट, और जिरेट का मतलब क्या होता है बेटा, सिमेट्री, और जिरेट का मतलब क्या होता है बेटा, सिमेट्री, है ना। अब आपके पास जो टेट्राहेड्रल होते हैं, जो टेट्राहेड्रल आपकी ज्योमेट्री होती है, जो बेटा आपकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है, है ना, वो बेटा अनसिमेट्रिकल होती है। जो आपकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होती है वो अनसिमेट्रिकल होती है, है ना। ऑक्टाहेड्रल में क्या है कि आप लिगेंड को किसी भी तरफ से भी भेजो, कहीं से भी भेजो, है ना, आपको हर जगह से सेम ही दिखाई देगा। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल लेकर समझाती हूँ। ये आपके पास बेटा आपकी ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होती है, ऐसे होती है, है ना, ये सिमेट्री होती है इसके अंदर, इस तरीके से इसमें एक सिमेट्री होती है। परंतु जब तुम टेट्राहेड्रल की बात करते हो तो बेटा उसकी जो शेप होती है वो कुछ इस तरीके से रहती है, है ना। ये आपने ऑर्गेनिक में पढ़ा होगा। तो एक लिगेंड इधर है, एक लिगेंड इधर है, एक इधर है, एक इधर है। इसको आप क्या बोलते थे बेटा, अबव द प्लेन और इसको आप क्या बोलते थे बेटा? बिलो द प्लेन, है ना। और ये दोनों बॉन्ड्स क्या रहते थे? ऑन द प्लेन। अगर मैं इसको एक प्लेन मान लूँ, यहाँ पर एम एक लिगेंड है, एल यहाँ पर है, एक वहाँ बोर्ड के वहाँ है, तो ये जो तुम्हारा पीछे वाला जो बॉन्ड है ये बोर्ड के पीछे जाएगा, ये वाला बॉन्ड बोर्ड के आगे आएगा। तो बेटा मैं इसको इधर से देखूं, ऊपर से नीचे देखूं, लेफ्ट से देखूं, कहीं से भी देखूं, ये बेटा हर जगह से मुझे सेम नहीं दिखाई देता है। बट ऑक्टाहेड्रल की एक खासियत होती है, आप इसे ऊपर से देखें, नीचे से देखें, दाएं बाएं कहीं से भी देखें, ऑक्टाहेड्रल हमेशा आपको एक ही जैसा दिखाई देगा। इसीलिए ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री को क्या माना जाता है बेटा? सिमेट्रिकल ज्योमेट्री माना जाता है। क्या माना जाता है बेटा? ऑक्टाहेड्रल को सिमेट्रिकल ज्योमेट्री माना जाता है। ऑक्टाहेड्रल को सिमेट्रिकल ज्योमेट्री बेटा माना जाता है। ठीक है, ये बात आप सबको बहुत अच्छे से ध्यान रहे। लिखेंगे बेटा इतना। तो मैं आपसे ये डायग्राम डिस्कस कर रही थी। हम जिरेड वर्ड कभी भी जो है, जी वर्ड कभी भी टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के लिए नहीं लगाते हैं बेटा। मैंने साफ साफ वहां पे लिख दिया है, जी का मतलब जिरेड होता है, जिरेड का मतलब सिमेट्री होता है। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री में अनसिमेट्रिकल अरेंजमेंट होती है, वहां कोई सिमेट्री नहीं होती है, तो वहां जी वर्ड नहीं लिखा जाएगा। ठीक है बेटा, ये चीज़ वही रहेगी, ये चीज़ वही रहेगी जिसको आपने क्या बोला था, बैरी सेंटर बोला था। ये बेटा अब plus zero point four delta T की वैल्यू से बढ़ जाता है, ये minus zero point six delta T की वैल्यू से कम हो जाता है। ठीक है, और ये जो डिस्टेंस होता है, और ये जो डिस्टेंस होता है बेटा, इस डिस्टेंस को हम एक नाम दे देते हैं बेटा, डेल्टा टी। क्या नाम दे देते हैं? Delta T. जैसे वहां पर डेल्टा नॉट था, वैसे यहां पर क्या होगा बेटा? डेल्टा टी होगा। और डेल्टा टी को मैं बोल दूंगी crystal field स्प्लिटिंग एनर्जी। मैं बोल दूंगी बेटा इसे crystal field splitting energy, crystal field splitting energy for tetrahedral complexes. किसके लिए बेटा? For tetrahedral complexes. Delta T, crystal field splitting energy for tetrahedral complexes. तो ध्यान रहे सबसे पहले क्या हो रहा है, कौन ऊपर जा रहा है, कौन नीचे जा रहा है, किसकी एनर्जी क्या है, ऊपर वाले डिस्टेंस की वैल्यू क्या है, नीचे वाले डिस्टेंस की वैल्यू क्या है, इस पूरी की पूरी लाइन को, इस पूरे के पूरे डिस्टेंस को क्या कहा जाता है। जी आएगा कि नहीं आएगा, आएगा तो कहाँ पे आएगा, ऑक्टाहेड्रल में आएगा कि टेट्राहेड्रल में आएगा, ई में कौन कौन से ऑर्बिटल्स आते हैं, टी टू में कौन कौन से ऑर्बिटल आते हैं, ये बात सबसे पहले आपके दिमाग में डायग्राम के हिसाब से बैठ जानी चाहिए। डायग्राम आपको तभी क्लियर होगा जब आपने ऑक्टाहेड्रल का डायग्राम पढ़ा है, तभी क्लियर होगा बेटा। ठीक है, ध्यान रहे बेटा ये बात। अब क्या होता है बेटा, अब आपके पास क्या होता है, अब कुछ बातें हैं जो आपको बहुत ध्यान से मैम की सुननी है और लिखनी है। जब आप टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की बात करते हो, है ना, जब बेटा आप टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की बात करते हो तो ये बात तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि आपके पास कितने लीगेंड्स आते हैं। टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में बेटा आपके पास लीगेंड्स कितने अप्रोच करते हैं, लीगेंड्स अप्रोचिंग मेटल, है ना, लीगेंड्स अप्रोचिंग मेटल, जो लीगेंड्स मेटल को अप्रोच करते हैं वो कितने होते हैं, चार होते हैं। Ligands approaching metals are four, है ना, ligands approaching metal are four. सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है बेटा। अब ध्यान रहे, crystal field stabilization energy for octahedral complexes ज्यादा आती है बेटा as compare to delta T. अब आपके पास एक रिलेशनशिप होता है, इस रिलेशनशिप का बेटा सिंपल भाषा में बोलूं तो ये मतलब होता है, अगर ये तुम्हारी स्प्लिटिंग ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की होती है ना बेटा, तो ये तुम्हारी स्प्लिटिंग टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के लिए है, जिसमें यहाँ क्या था, यहाँ था बेटा आपका ईजी, यहाँ क्या था आपका टी टू जी, यहाँ आपके पास क्या है बेटा टी टू, और ये क्या है ई। ये आपका किसके लिए है, ऑक्टाहेड्रल के लिए। ये डायग्राम किसके लिए बेटा, टेट्राहेड्रल के लिए, है ना। ये स्पेस, ये स्पेसिंग, ये स्पेसिंग बेटा ये इतनी है और ये स्पेसिंग बेटा ये इतनी है। अब आपको साफ साफ पता चल रहा है कि डेल नॉट डायग्राम को देख के डेल टी से कम है। ये जो स्प्लिटिंग होती है, ये तुम्हारे जो डी ऑर्बिटल स्प्लिट हो जाते हैं बेटा, ऑक्टाहेड्रल में ज्यादा स्प्लिटिंग होती है, टेट्राहेड्रल में कम स्प्लिटिंग होती है। अब स्प्लिटिंग होने का रीजन क्या था, आपको पता है कि जब भी लीगेंड मेटल के पास आता है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी रहती है, फोर्स ऑफ रिपल्जन भी रहती है। रिपल्जन क्यों होती है, क्योंकि लीगेंड किस रास्ते से आ रहा है, उसमें कौन-कौन से ऑर्बिटल्स आ रहे हैं, वो किस तरीके के रिपल्जन फेस करेंगे, उसके हिसाब से आप अपने एनर्जी ऑर्डर को डिसाइड कर रहे थे, है ना। इन द लास्ट लेक्चर पूरा अच्छे से हमने उस चीज़ को समझा था। अब क्या है बेटा, अब अगर आप टेट्राहेड्रल की बात करते हो तो उसमें लीगेंड्स का जो नंबर होता है, लीगेंड्स का जो नंबर होता है वो कितना होता है बेटा, चार, जो अप्रोच कर रहे होते हैं। और यहाँ बेटा लीगेंड्स का जो नंबर होता है, यहाँ बेटा लीगेंड्स का जो नंबर होता है वो होता है बेटा छः। तो अगर आपके पास नंबर ऑफ लीगेंड ज़्यादा अप्रोच करते हैं तो आपके पास रिपल्जन भी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से आपकी स्प्लिटिंग भी ज़्यादा होती है, ठीक है बेटा। नंबर ऑफ लीगेंड ज़्यादा, रिपल्जन ज़्यादा, तो स्प्लिटिंग भी ज़्यादा, ठीक है। इसलिए आपके पास ये गैप ज़्यादा होता है और ये गैप कम होता है। ये चीज़ें हम अपने लास्ट लेक्चर में डिस्कस सभी के सभी कर चुके हैं। मैं लिख दूंगी बेटा, मैं लिखूंगी इसका रीज़न क्या रहता है, इसका रीज़न क्या रहता है बेटा, जितने ज़्यादा लिगेंड्स अप्रोच करेंगे उतनी ही ज़्यादा आपके पास क्या होगी, रिपल्जन होगी, उतनी ही ज़्यादा बेटा आपके पास क्या होगी, स्प्लिटिंग होगी, उतनी ही ज़्यादा बेटा आपके पास क्या होगी, स्प्लिटिंग होगी। क्या होगी बेटा, उतनी ही ज़्यादा आपके पास स्प्लिटिंग हो जाएगी। ये बात आपको बहुत अच्छे से ध्यान रहे। और एक रिलेशनशिप भी होता है आपके पास, delta T is equal to four by nine, four by nine delta naught. Delta T is equal to four by nine delta naught. ये आपका रिलेशनशिप होता है। ये रिलेशनशिप बेटा आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। Crystal field splitting energy और crystal field splitting energy of octahedral and tetrahedral complexes के बीच में क्या रिलेशनशिप होता है, ये आपको ध्यान रहे। अब जैसे बेटा हम एक और चीज़ यहाँ पे ध्यान रखेंगे। अब देखो, अगर तुम्हारे पास ये गैप टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस में ऑलरेडी ही कम है, है ना, ये गैप बेटा ऑलरेडी कम है, तो क्या होगा, जो आपका इलेक्ट्रॉन है वो बहुत इजीली ऊपर एक्साइट कर पाएगा। इसका मतलब है बेटा कि ये आपके टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस कभी लो स्पिन होते ही नहीं है, ये हमेशा क्या होते हैं, ये हमेशा हाई स्पिन होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा जब आपका गैप बढ़ता है तभी इलेक्ट्रॉन का ऊपर एक्साइट होना मुश्किल हो जाता है, है ना, तभी इलेक्ट्रॉन का ऊपर एक्साइट होना मुश्किल हो जाता है, तो वो नीचे पेयरिंग करने लग जाता है। बट अगर आपका गैप ही कम है तो वो बहुत ईजिली ऊपर एक्साइट कर सकता है। तो हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे बनेगी, due to less splitting, due to less splitting, due to बेटा less splitting tetrahedral complexes, tetrahedral complexes बेटा are always, are always high spin. ये हमेशा ही क्या होते हैं बेटा, ये हमेशा ही क्या होते हैं, हाई स्पिन होते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, they are always high spin irrespective of anything. चाहे आपका मेटल किसी भी respective three D, four D, five D series का हो, चाहे आपका लिगेंड कितना ही स्ट्रांग हो, चाहे कुछ भी हो जाए, एनी केस ये हमेशा क्या बनाएँगे बेटा, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस, हमेशा हमेशा हाई स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनाएँगे। लिखेंगे बेटा इतना। अब जैसे एक सवाल आता है आपके पास, जैसे बेटा आपके पास एक सवाल आता है, मान लो आपके पास लिखा है N आई सी ओ फोर। अब आपसे सवाल पूछा जा सकता है ऐसा कुछ, आपसे पूछते हैं कि हमें जो है इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बता दो, हमें जो है इसकी सी एफ एस ई निकाल के दिखा दो, हमें जो है इसका मैग्नेटिक मोमेंट भी बता दो। अब बेटा आपको मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालनी है या सी एफ एस ई निकालनी है, तो वो सब चीज़ें अब आप कैसे करोगे? अब आपको ऐसा सवाल पूछा जाता है। तो हमें सबसे पहले सीखनी पड़ेगी इन सब की जो है क्या-क्या रहेंगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस। तो सबसे पहले बेटा D one, D two, D three, D four, D five. अब ये तो हमेशा ही आपके पास क्या होते हैं, हमेशा ही हाई स्पिन होते हैं, इनमें कोई केस ही नहीं होगा लो स्पिन का। तो ऑलरेडी आपकी कुछ चीज़ें तो इजी हो चुकी है। टी टू ऊपर बेटा, ई नीचे, यहाँ पर भी टी टू ऊपर, ई नीचे। पहले हम डायग्राम बना लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं। टी टू ऊपर, ई नीचे। तो सबसे पहले बेटा ये आपके पास हो गया डी वन, ये बेटा डी टू, हर हालत में हाई स्पिन ही कॉम्प्लेक्स बनना है, डी थ्री, ये बेटा क्या डी फोर, ये बेटा क्या आपका डी फाइव। ठीक है, अब एनर्जी की वैल्यूज को लिखिए। तो एनर्जी की वैल्यू आप बेटा कैसे निकालोगे इसकी, वो भी मैं वहीं लिखवा देती हूँ, इधर ही लिख लो बेटा। इसकी सी एफ एस ई की वैल्यू को कैसे निकालोगे, मैंने तुम्हें सिखाया था लास्ट क्लास में सी एफ एस ई की वैल्यू को निकालना है ना ऑक्टाहेड्रल के लिए। तो इसके लिए कैसे निकालोगे बेटा सी एफ एस ई, आप लिखेंगे minus zero point six into P plus zero point four into Q. ये आपका तरीका होगा बेटा क्या लिखने का, सी एफ एस ई निकालने का। इस तरीके से बेटा आप सी एफ एस ई निकाल सकते हो, जिसमें P का मतलब होगा electrons in the E and Q का मतलब होगा इलेक्ट्रॉन्स इन टू टू, है ना। P का मतलब है बेटा इलेक्ट्रॉन्स किस में, इलेक्ट्रॉन्स इन E में, और Q का मतलब है बेटा इलेक्ट्रॉन्स इन टी टू। तो ये चीजें भी आप ध्यान रखेंगे, electrons in E, electrons in T two. ये है बेटा सी एफ एस ई निकालने का फॉर्मूला। अब हम निकालते हैं सी एफ एस ई सभी की। मैं ऊपर फॉर्मूला फिर से लिख देती हूँ बेटा, minus zero point six into P plus zero point four into Q. ये है बेटा आपके पास आपका फॉर्मूला। तो पहले तो बेटा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे आप, ये ई है, ये टी टू है, तो ई वन यहाँ क्या बेटा ई टू, यहाँ क्या बेटा E two, T two one, यहाँ क्या बेटा E two T two two, यहाँ क्या बेटा E two T two three, इस तरीके से लिखेंगे आप, है ना। ये आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई। अब सी एफ एस ई निकालो बेटा इसमें, तो क्या आएगी आपके पास, minus zero point six into one, minus zero point six into two, minus zero point six into two plus zero point four into one. यहाँ बेटा minus zero point six into two plus zero point four into two, minus zero point six into two plus zero point four into three. इस तरीके से बेटा आपकी निकाली जाएगी सी एफ एस ई। तो वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ आपके पास वैल्यू आ जाएगी बेटा minus zero point six minus one point two, ये डेल्टा नॉट था तो ये डेल्टा टी हो जाएगा। तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व इंटू फोर, तो minus zero point eight delta T, six to ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा eight, minus zero point four delta T, और ये बेटा कितनी आपकी जीरो। डी फाइव आपकी कितनी हो जाएगी बेटा, जीरो हो जाएगी according to the given electronic configuration, according to the बेटा गिवन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब क्या होता है बेटा, अगली चीज डी फाइव के बाद आपके पास आता है D six, D seven, D eight, D nine and D ten, है ना। तो ये कैसे होगा बेटा, पहले हम डायग्राम बना लेते हैं। ये आपने बनाया अपना डायग्राम। अब बेटा इलेक्ट्रॉन्स को देखिए, डी सिक्स तो वन टू थ्री, वो तो बेटा भर ही गया था ऊपर, तभी हमने नीचे क्या स्टार्ट करी, पेयरिंग करनी स्टार्ट करी, करेक्ट। अब फिर से नीचे पेयरिंग करिए, दोनों में पेयरिंग करिए, डी सेवन। उसके बाद बेटा यहाँ पेयरिंग हो चुकी है, तो अब हम ऊपर पेयरिंग स्टार्ट करते हैं। ये क्या हो गया बेटा, डी एट हो गया। फिर डी नाइन करिए, पहले हम सब में एक एक भरते हैं, फिर बेटा हम स्टार्ट करते हैं क्या, पेयरिंग। फिर हम स्टार्ट करते हैं बेटा क्या, पेयरिंग। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इस तरीके से बेटा फिल किए जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब सी एफ एस ई निकालो बेटा, अब निकालो सी एफ एस ई, तो यहाँ क्या आएगा, पहले तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, तो लिखो बेटा E three T two three, E four T two three, E four T two four. यहाँ क्या बेटा, E four T two five, E four T two six. ये सब क्या है बेटा आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस। ये सब क्या है बेटा आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस। इन्हें देख लो बेटा एक बार, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। E four T two three, E four T two four, T two five and T two six. अब निकालो बेटा इनकी एनर्जीज की वैल्यू। तो कितना बेटा, minus zero point six into four, minus zero point six into three plus zero point four into three, minus zero point six into four plus zero point four into three, minus zero point six into four plus zero point six into four, है ना बेटा, plus zero point four into four. Then we have over here minus zero point six into four plus zero point four into five minus zero point six into four plus zero point four into six. ठीक है बेटा, ध्यान रहेगी ये चीज, लिखेंगे सबसे पहले। नाउ तो क्या होगा बेटा कैलकुलेट करके, सभी बच्चे कैलकुलेट करेंगे। अब क्या होता है बेटा, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, है ना, तो कितना आएगा आपके पास, minus zero point six delta T, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो minus one point two delta T. यहाँ बेटा सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो यहाँ बेटा minus zero point eight delta T, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर फाइव ज़ा twenty, minus zero point four delta T, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर ज़ा twenty four, and you have zero as your crystal field splitting energy. देख लो बेटा इसे अच्छे से, देख लो बेटा इसे, minus zero point six into three plus point four into three, ठीक है, लिखेंगे बेटा।
देख लो बेटा इसे, ये है सी एफ एस सी की वैल्यूज। अब आते हैं बेटा हम अपने सवाल पे, अब आते हैं बेटा हम अपने सवाल पे। यही सवाल था हमारा। अब सबसे पहले तुम देखो, तुम्हारे इस कॉम्प्लेक्स के अंदर निकल की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी है बेटा? Argon three D eight four S two, ये उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है बेटा। अब तुम्हें याद होगा, तुम्हें याद होगा बेटा कि हम वीबीटी की हेल्प से सबसे पहले क्या कैलकुलेट करते हैं? हाइब्रिडाइजेशन। हमें वीबीटी से हमेशा हाइब्रिडाइजेशन पता चलती है। तो पहले तो आपको, अ, कोऑर्डिनेशन नंबर फोर देखते ही ये पता करना है कि वो टेट्राहेड्रल है कि वो स्क्वायर प्लेनर है, है ना। तो टेट्राहेड्रल के ही आपको सवाल पूछे जाएंगे, अगर आपसे ऐसे टाइप के सवाल पूछे जाते हैं तो स्क्वायर प्लेनर के इस टाइप के क्वेश्चंस नहीं आते हैं, तो आप बेफिक्र होके टेट्राहेड्रल के हिसाब से ही चल सकते हैं। बट स्टिल मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ। ये देखो बेटा, वन टू थ्री फोर फाइव, ये था ना आपके पास आपका, ये बेटा थ्री डी होता है, ये फोर एस होता है, और ये क्या होता है बेटा फोर पी, है ना। तो कितने इलेक्ट्रॉन्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, है ना, और ये आपका three D eight four S two. अब आपको पता है कि बेटा सी ओ लीगेंड तो स्ट्रॉन्ग लीगेंड होता है, तो एक सेकेंड में आप अपनी क्या कर सकते हैं, अब लीगेंड जी आएंगे <coughs> तो बेटा डब्बा तो खाली चाहिए ना, तो डब्बा तो खाली करना पड़ेगा, तो आप पेयरिंग कराइए। तो पेयरिंग कराते हैं बेटा, चलो आ जाओ पेयरिंग कराते हैं, आओ बेटा पेयरिंग कराते हैं। ये क्या है थ्री डी, ये क्या है बेटा फोर एस, और ये क्या है बेटा फोर पी। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। अब लीगेंड बेटा आके अपना इलेक्ट्रॉन पेयर इसमें डोनेट करेगा, तो आपके पास जो आपकी हाइब्रिडाइजेशन आ जाएगी दैट विल बी दिस. क्या नाम होगा बेटा हाइब्रिडाइजेशन का? एस पी थ्री। हाइब्रिडाइजेशन का नाम होगा बेटा एस पी थ्री। तो आपको एक सेकेंड में पता चल चुका है कि ये जो कॉम्प्लेक्स है वो टेट्राहेड्रल है। ये जो कॉम्प्लेक्स है बेटा वो क्या है, टेट्राहेड्रल। ठीक है, अब बनाएंगे आप इसका सीएफटी डायग्राम। अब बनाओ बेटा तुम इसका सीएफटी डायग्राम। तो ऊपर क्या आते हैं, ऊपर आते हैं बेटा आपके पास तीन ऑर्बिटल्स और नीचे आपके पास क्या आते हैं, दो ऑर्बिटल्स, है ना। ऊपर वाले को आप टी टू बोलते हो, नीचे वाले को आप ई बोलते हो। ये आपने इसका सीएफटी डायग्राम बना दिया। तो आपको दसों के दसों इलेक्ट्रॉन को भरना पड़ेगा बेटा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। कितने इलेक्ट्रॉन्स है बेटा आपके पास, आठ इसमें और दो इसमें। तो पेयरिंग होने की वजह से बेटा अब आपके सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स थ्री डी में चले जाएंगे। तो पूरा का पूरा ये क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा पेयरिंग होने की वजह से। करेक्ट बेटा। तो आप लिखेंगे electronic configuration as E four T two six. ये बेटा आपकी आ जाएगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और सी एफ एस ई यानी कि crystal field stabilization energy delta T आएगी ज़ीरो। ये बेटा आएगी आपके पास ज़ीरो। ऐसा क्यों? क्योंकि आप लिखेंगे minus zero point six into four plus zero point four into six, ऐसे लिखेंगे बेटा आप अपनी एनर्जी की वैल्यूज। ठीक है, ध्यान रहेगा बेटा हर बच्चे को, सभी को ध्यान रहे, लिखेंगे इसे। तो बेटा ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही हम एक और सवाल करते हैं, इसी के लिए ही, टेट्राहेड्रल के लिए ही बेटा हर चीज़ आपने निकालनी है। मैग्नेटिक मोमेंट अगर आपको पता करना है तो वो भी आप पता कर सकते हो। इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा वो ज़ीरो होगा, क्योंकि ये सब्सटेंस आपका क्या होगा, डायामैग्नेटिक होगा। ये सब्सटेंस आपका क्या होगा बेटा, diamagnetic, because there is no unpaired electrons present. Clear? एक और क्वेश्चन तो बनता है, एक ही क्वेश्चन से थोड़ी ना हो पाएगा, है ना। चलो अब एक और सवाल है, N I C L four two negative, ये आपके सामने लिखा है और आपसे कहता है कि हमें इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखकर दिखाइए, हमें जो है इसकी सी एफ एस ई निकाल के दिखाइए और हमें जो है इसका मैग्नेटिक नेचर भी बताइए कि ये पैरामैग्नेटिक है, डायामैग्नेटिक है या फिर ये क्या है, है ना।
अब बेटा ध्यान रहे, लीगेंड चार देखकर आपके दिमाग में सबसे पहले यही चीज़ आनी चाहिए कि ये टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स होना चाहिए या फिर ये स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स होना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए बेटा। तो वीबीटी से सबसे पहले निकालोगे, पहले वीबीटी की हेल्प से हाइब्रिडाइजेशन निकालो, वीबीटी की हेल्प से सबसे पहले निकालो बेटा हाइब्रिडाइजेशन, है ना। सबसे पहले वीबीटी की हेल्प से निकाली जाएगी हाइब्रिडाइजेशन। तो कैसे, तुम्हारे पास निकल है, कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में बेटा, प्लस टू में, तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी आर्गन थ्री डी एट। क्या हो जाएगी बेटा electronic configuration, argon three d eight, nickel plus two, argon three d eight, ठीक है। अब देखो इसे, अब क्या होता है बेटा आपके पास हाइब्रिडाइजेशन निकालने का तरीका, यहां देखो, this is three D, this is four S. अब आपको पता है बेटा कि ये जो लीगेंड है ये वीक है, इसके लिए आपको स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को हमेशा ध्यान में रखना है। क्लोराइड्स यानी कि जो आपके हेलाइड्स होते हैं वो बहुत ही वीक लिगेंड होते हैं, कोई भी हेलोजन होगा हमेशा वीक लिगेंड की तरह हेल्प करेगा, वो कभी भी पेयरिंग नहीं करा सकता, उसके बस की नहीं है पेयरिंग कराना, वो नहीं करा सकता। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, है ना बेटा। तो उस हिसाब से पेयरिंग तो करा नहीं सकता ना, तो मैम पेयरिंग क्यों करा दी आपने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, है ना बेटा। ऐसा आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगा। तो भाई अब लीगेंड को तो तुम भेजोगे तो तुम यहीं भेजोगे, तो उस हिसाब से बेटा जो हाइब्रिडाइजेशन आएगी, उस हिसाब से जो हाइब्रिडाइजेशन आएगी वो आपके पास आएगी बेटा S P three. Hybridization will be S P three, it will be S P three hybridization. तो टेट्राहेड्रल है, ये डन हो गया। अब तुम बड़े प्यार से बना लो इसका सी एफ टी डायग्राम। अब तुम बना लो बेटा इसका क्या, सी एफ टी डायग्राम अब बना लो। तो बेटा कुछ तो आपके एनर्जी लेवल्स जाएंगे ऊपर और कुछ बेटा आपके एनर्जी लेवल्स जाएंगे नीचे। इसको बोलोगे आप टी टू, इसको बोलोगे बेटा ए, और टोटल इलेक्ट्रॉन्स आपके पास कितने हैं, आपके पास है बेटा आठ, तो आठों को भरना पड़ेगा, है ना। लीगेंड क्या है, वीक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे। आपको पता है बेटा कि ये कॉम्प्लेक्स हमेशा हर हालत में हाई स्पिन ही बनते हैं, चाहे आपके पास लीगेंड स्ट्रांग हो वीक हो, उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, मेंशन करना ज़रूरी होता है, वो बात ठीक है, बट ये तो बात आप जानते ही हैं कि अगर टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता बेटा कि लीगेंड स्ट्रॉन्ग है या वीक है। आपको पता है कि उस केस में आपके पास हमेशा ही कॉम्प्लेक्स क्या बनना है, हाई स्पिन बनना है, है ना। तो पहले एक इलेक्ट्रॉन यहाँ भरा, एक यहाँ भरा, है ना, फिर ऊपर भरा, है ना, फिर इधर भरा, फिर इधर भरा, भर गए, आपने भर दिया बेटा पाँच, फिर छः सात आठ, ऐसे इलेक्ट्रॉन्स को भरना है। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगी बेटा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपके पास आएगी E four T two four, ये आ जाएगी बेटा आपके पास क्या, आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। उसके बाद, उसके बाद सी एफ एस सी की वैल्यू, उसके बाद बेटा क्या, सी एफ एस सी की value, that is minus zero point six into four plus zero point four into four, तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर एंड सिक्सटीन, तो बेटा minus zero point eight delta T, minus zero point eight delta T आपकी सी एफ एस सी हो जाएगी। एंड यस, आपका जो कॉम्प्लेक्स होगा बेटा ये क्या कहलाएगा, पैरामैग्नेटिक। और इसमें नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होंगे बेटा आपके पास दो, है ना। तो आपका मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू आएगा n into N plus two B M, यानी कि root two into two plus two, two two plus two कितना बेटा फोर हो गया, फोर टू ज़ा एट हो गया, root eight Bohr magneton will be the answer, है ना बेटा। तो ये दो टाइप के बेटा आपके पास क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं, है ना। ये दो टाइप के क्वेश्चन हमने यहाँ पर कर लिए हैं, एक ये किया है बेटा, है ना, एक ये किया है। इसके अलावा आपसे सवाल कोऑर्डिनेशन नंबर फोर के लिए नहीं पूछे जाएँगे, क्योंकि बेटा स्क्वायर प्लेनर का सी एफ एस सी डायग्राम वैसे होता है, हम नीट में और जेई में पढ़ाते हैं, बट बोर्ड्स में नहीं है तो इसलिए आपको नहीं करा रहे हैं, वहाँ से सवाल नहीं आता है। ऑक्टाहेड्रल से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, तो आपका सबसे ज़्यादा फोकस उसी पे ही होना चाहिए, ठीक है। ध्यान रहे बेटा, बहुत अच्छे से ध्यान रहे हर बच्चे को। लिखेंगे बेटा, सभी बच्चे लिखेंगे। अब क्या है बेटा कि कुछ हम क्वेश्चंस देखते हैं हमारे NCERT के।
अब कुछ क्वेश्चंस देखते हैं बेटा NCERT के। देखो बेटा, तो क्वेश्चन आता है आपके पास, ये आपका क्वेश्चन जो है बेटा वो आपका NCERT का क्वेश्चन है। अब ध्यान से देखना है आपको। कहता है कि आपके पास एक मैंगनीज का कॉम्प्लेक्स है ये और एक मैंगनीज का कॉम्प्लेक्स है ये, तो इसमें क्यों इसमें पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं तो क्यों इसमें एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है? ये हमें CFT की हेल्प से समझाना है, VBT की हेल्प से नहीं बेटा। उसने खुद से लिखा है explain with the help of the crystal field theory, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे कि इसे कैसे करना होगा, ठीक है। चलो अब आ जाओ। सबसे पहले तुम्हें पता है कि ये crystal field theory हम किसके लिए बनाएंगे? ये crystal field theory बनेगी बेटा फॉर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस। ये किसके लिए बनेगी बेटा? ये बनेगी फॉर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस, ठीक है बेटा। सबसे पहले हम बनाते हैं अपने ऑप्शन फर्स्ट के लिए। किसके लिए बेटा? Mn H two O six plus two, है ना। मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट है बेटा यहाँ पर प्लस टू, है ना, जिसकी वजह से उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बन जाएगी आर्गन थ्री डी फाइव बेटा। कितनी? आर्गन थ्री डी फाइव। अब इसका आप डायग्राम बनाएंगे, अब इसका डायग्राम बनाओ बेटा, तो इस तरीके से बेटा आपका डायग्राम बनेगा ऑक्टाहेड्रल का, जिसमें ऊपर आएगा बेटा EG और नीचे आपके पास क्या आएगा बेटा टी टू जी। टेट्राहेड्रल के बारे में हम सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं, अब हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं अपना ऑक्टाहेड्रल का ही। बेटा ये जो लीगेंड आपके पास प्रेजेंट है ये वीक है, है ना, तो इस वजह से आपके कॉम्प्लेक्स क्या बनेंगे? आपके कॉम्प्लेक्स बनेंगे बेटा हाई स्पिन। तो एक दो तीन चार पाँच, है ना। लीगेंड वीक है बेटा तो आपके कौन से कॉम्प्लेक्स बनेंगे? अगर लीगेंड वीक था तो मैम ने आपको क्या समझाया था कि कॉम्प्लेक्स क्या बनते हैं? हाई स्पिन, यानी कि आपकी पेयरिंग नीचे नहीं होती है, आपके इलेक्ट्रॉन्स को ऊपर जाना पड़ता है, ठीक है, ये है। अब आपको साफ साफ दिखाई दे, दे रहा है बेटा, आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये कॉम्प्लेक्स क्या है, ये कॉम्प्लेक्स क्या है बेटा आपका पैरामैग्नेटिक है, जिसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं बेटा? पाँच है। तो ये आपने एक सेकंड में निकाल के देख लिया। कुछ क्वेश्चन में प्रॉब्लम बेटा इसमें आनी ही नहीं चाहिए, बहुत ही आसान सवाल है। अगला, अगला सवाल कौन सा बेटा? M N C N six four negative, ठीक है। तो देखो M N C N six four negative. ये बेटा आपके पास सवाल है, है ना। अब मैंगनीज यहाँ पर x plus six into minus one is equal to minus four, तो x की वैल्यू कितनी है बेटा, प्लस टू है, ठीक है। अब मैंगनीज अपनी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा बेटा आर्गन थ्री डी फाइव। ये होगा बेटा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसका, मैंगनीज का। लेकिन अब आपको पता है कि आपका जो लीगेंड है बेटा वो क्या है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लीगेंड है। यानी कि आपको पता है कि अगर आपका लीगेंड स्ट्रॉन्ग फील्ड है और आपके कॉम्प्लेक्सेस ऑक्टाहेड्रल है तो आपका लो स्पिन बनेगा। टेट्राहेड्रल में तो हमेशा हाई स्पिन बनता है, चाहे लीगेंड स्ट्रॉन्ग हो या वीक हो, ये बात दिमाग में से निकलनी नहीं चाहिए। ऑक्टाहेड्रल में हम सोचते हैं, टेट्राहेड्रल तो हमें सोचने का भी मौका नहीं देता। उसने तो ये ऐलान कर दिया है कि कॉम्प्लेक्स बनेगा तो हाई स्पिन बनेगा, नहीं तो भाड़ में जाओ, ऐसा वो कह रहा है। ठीक है बेटा, ये बात ध्यान रहे। अब क्योंकि ऑक्टाहेड्रल है तो मैं सोच रही हूँ कि भाई लो स्पिन बनाऊं कि हाई स्पिन बनाऊं, फिर मैं लीगेंड के बारे में सोच रही हूँ, तो यहाँ पर लीगेंड स्ट्रॉन्ग है तो लो स्पिन बनेगा बेटा, है ना। क्या बनेगा, लो स्पिन। तो इस तरीके से आपका डायग्राम बन जाएगा। This is E G, this is what बेटा, टी टू जी। तो कितने इलेक्ट्रॉन्स है, पांच है, तो भरिए बेटा, एक दो तीन चार पाँच, ये आपने पांच इलेक्ट्रॉन्स भर दिए हैं। और नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन जो आपके पास आ रहे हैं, एन सिर्फ एक ही है, और आपका कॉम्प्लेक्स स्टिल क्या है, पैरामैग्नेटिक है। अब जाहिर सी बात है इसका पैरामैग्नेटिक नेचर जो होगा उसमें मैग्नेटिक मोमेंट की जो वैल्यू आएगी बेटा वो कितनी आएगी, root five into five plus two, five plus two into, तो ये कितना हो जाएगा बेटा, root thirty five B M. और ये कितना हो जाएगा बेटा, ये आपके पास हो जाएगा root one into one plus two, यानी कि बेटा कितना, रूट थ्री बी एम। ये कितना बेटा, root thirty five B M, root thirty five B M, root three B M. ये दो टाइप के आपके पास मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यूज आ जाएगी। कभी कभी बेटा पता है ऐसा सवाल भी पूछ सकते हैं कि why it is showing more paramagnetism while it is showing less paramagnetism, ऐसा भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है। तो मोर पैरामैग्नेटिज्म लेस पैरामैग्नेटिज्म का सिंपल मतलब क्या है, इसका जो है मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू कम है, इसका मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू ज़्यादा है। ऐसा तुम करोगे ना जब तुम क्वेश्चन को स्टार्ट करोगे सॉल्व करना, तो मैं खुद समझ में आ जाएगा कि मोर पैरामैग्नेटिज्म या लेस पैरामैग्नेटिज्म का मतलब क्या है, कि मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू अगर ज़्यादा है तो पैरामैग्नेटिज्म ज़्यादा होगा, है ना, ये ध्यान रहे।
<coughs> तो ऐसा सवाल आ सकता है बेटा आपके पास। अब हम चलते हैं बेटा सीएफटी से जुड़े हुए सारे सवाल तुम कर चुके हो, अब आराम से अपनी सॉल्व करना एनसीईआरटी, तुम्हें कोई परेशानी नहीं आने वाली किसी भी तरीके की, ठीक है बेटा। अब लेकिन टॉपिक स्टार्ट हो रहा है कलर इन द कॉम्प्लेक्स। अब मैंने तुम्हें बताया था बेटा, मैंने तुम्हें बताया था कि तुम्हारे जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स जो कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं वो कॉम्प्लेक्सेस में हमें शो होता है कलर। कौन से कॉम्प्लेक्सेस? आपके कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस। उन कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस में आपको दिखाई देते हैं कलर्स, बहुत सारे टाइप के कलर्स। तो वो कलर्स क्यों होते हैं, क्या रीज़न होते हैं, वो आपको सिखाते हैं। तो सबसे पहले बेटा आपके जो कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, है ना बेटा, जो आपके कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस होते हैं दे शो, दे शो कलर। वो बेटा क्या शो करते हैं? वो शो करते हैं बेटा कलर। अब उसमें कलर शो करने के जो रीजंस हो सकते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं बेटा। जो रीजंस हो सकते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं। जैसे कि जो रीजंस हो सकते हैं बेटा वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं। पहला रीजन आपके पास हो सकता है डीडी ट्रांजिशन। पहला रीजन बेटा आपके पास हो सकता है DD transition. First reason can be DD transition. Second बेटा आपके पास होता है आपका एलएमसीटी, जिसे आप बोलते हैं ligand to metal charge transfer, ligand to metal charge transfer. अभी आपको इन चीज़ों के बारे में कुछ नहीं पता है, अभी आपको सिर्फ सुनना है और समझना है, फिर आप हो जाएंगे प्रो, है ना। फिर बेटा last but not the least polarisation, है ना बेटा, पोलराइजेशन। यहाँ ज़्यादा नहीं सवाल आते हैं, एक बेटा ए जी बी आर से आता है, एक बेटा ए जी आई से आता है, है ना। चलो अब स्टार्ट करते हैं हम। कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्सेस में जो कलर का रीज़न है वो इन तीनों की वजह से आता है। सबसे पहले जो आपके बोर्ड्स के पर्पस के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड्स के पर्पस के लिए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डीडी ट्रांजिशन। ठीक है, चलें बेटा, चलो अब क्या होता है बेटा, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं हमारा डीडी ट्रांजिशन।
D D transition. D D transition का मतलब क्या होता है बेटा कि आपके कॉम्प्लेक्स में कलर तभी होगा जब आपके पास प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगी। जब आपके पास क्या होगा बेटा, प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे तो आपके पास कलर हो सकता है। कॉम्प्लेक्स में कलर होने का रीजन है बेटा प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से होता क्या है, कलर आपको मिलेगा कैसे? जैसे मान लो बेटा एग्जाम्पल के लिए बात करती हूँ, आपके पास एक कॉम्प्लेक्स है T I H two O six plus three, ये आपके पास एक कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। अब इस कॉम्प्लेक्स के अंदर हो सकता है कलर हो, हो सकता है बेटा इस कॉम्प्लेक्स के अंदर कलर ना भी हो। अब टाइटेनियम की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है वो बेटा कितनी होती है, argon three D two four S two. जब आप titanium plus three oxidation state में बनाएंगे तो वो आपके पास आ जाएगा आर्गन थ्री डी वन। कितना आ जाएगा बेटा, आर्गन थ्री डी वन आ जाएगा। Electronic configuration argon three D one. अब क्या है, ध्यान से देखिए। अब आपके पास बेटा होते हैं इस तरीके से आपके डी के ऑर्बिटल्स। ऑब्वियसली यहाँ पर अगर कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो हमें किसके हिसाब से बनाना है, हमें बनाना है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के हिसाब से, जो डायग्राम होता है बेटा ऐसा। अब आपको पता है कि एक ही इलेक्ट्रॉन बचा है तो उसको यहाँ लिखना होगा। अब क्या होता है बेटा, अब आप इसे प्रोवाइड करते हो, अब आप इसे प्रोवाइड करते हो बेटा एनर्जी। एच म्यू का मतलब क्या होता है बेटा, आप इसे एनर्जी प्रोवाइड करते हो, है ना। एनर्जी का मतलब क्या है कि आप इसको वाइट लाइट डालते हो या कोई भी रिस्पेक्टिव वेवलेंथ डालते हो, आप विबग्योर से कोई भी रिस्पेक्टिव कलर की लाइट आप इसके ऊपर प्रोवाइड करते हो, है ना। क्या करता है ये, उससे रिस्पेक्टिव एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, है ना। एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद इलेक्ट्रॉन ऊपर जाता है बेटा। एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद आपका इलेक्ट्रॉन जो है बेटा वो एक्साइट होके ऊपर चला जाता है। इलेक्ट्रॉन जो है एक्साइट होके बेटा ऊपर चला जाता है। इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को बोलते हैं बेटा, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्साइटेशन। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं बेटा, एक्साइटेशन। इलेक्ट्रॉन ने एनर्जी ली और वो ऊपर कूद गया, एक्साइट हो गया, एक्साइटेशन प्रोसेस, ठीक है बेटा। कुछ रिस्पेक्टिव एनर्जी को लेके वो ऊपर जाएगा। अब आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन कभी भी हायर स्टेट पे स्टेबल नहीं होता, है ना। फिर क्या होगा, यहाँ पर होगी आपके पास डी एक्साइटेशन, क्योंकि आपका इलेक्ट्रॉन हायर ऑर्बिटल्स में स्टेबल नहीं रहता है, है ना बेटा। हायर ऑर्बिटल्स में आपका इलेक्ट्रॉन स्टेबल नहीं रहता है तो वो नीचे आ जाता है।
वो क्या आ जाता है बेटा, नीचे ड्यूरिंग द डी एक्साइटेशन। अब बेटा कुछ करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ को वो लेकर ऊपर चढ़ता है और उसके कॉन्ट्रारी वो वेवलेंथ को एमिट करता है, तो आपको कलर दिखाई देता है। मान लो कि अगर आपने वॉयलेट के करस्पॉन्डिंग लाइट को एब्जॉर्ब किया है तो आप रेड के करस्पॉन्डिंग एमिट करेंगे तो आपको आपका कॉम्प्लेक्स रेड दिखाई देगा। जो आप वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करते हो उसके हिसाब से कलर नहीं आता है, जो आप एमिट करते हो उसके हिसाब से कलर आता है। वो हम एक डायग्राम के थ्रू देखेंगे कि ऐसा हम कैसे डिसाइड करते हैं, है ना बेटा, ऐसा हम कैसे डिसाइड करते हैं। देखो ये आपके पास एक सर्कल है जिसमें मैं कुछ लाइंस बना रही हूँ, है ना बेटा, मैं आपके सामने कुछ लाइंस बना रही हूँ। ये देखो, ये आपके पास एक सर्कल है। हम्म, ये बेटा आपके पास आपका कलर व्हील होता है। ये आपके पास क्या होता है बेटा, आपका कलर व्हील, है ना। जैसे आप अपनी लोअर क्लासेस में पढ़ते थे कि वॉयलेट करस्पॉन्डिंग आप अगर वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करते हो तो आपको रेड मिलता है, वो विबग्योर के हिसाब से आप डिसाइड करते थे, करेक्ट। अब यहाँ पर आपके पास जो डिसाइड करने का तरीका है वो है आपका कलर व्हील, ठीक है। तो बेटा मान लो कि आपने रेड कलर की लाइट को एब्जॉर्ब किया है तो कहीं ना कहीं आपको ग्रीन कलर का करस्पॉन्डिंग कलर दिखाई देगा आपके कॉम्प्लेक्स का। मान लो कि आपने ब्लू कलर के करस्पॉन्डिंग लाइट को एब्जॉर्ब करा है तो आपको ऑरेंज कलर का आपका कॉम्प्लेक्स दिखाई देगा। मान लो बेटा आपने कहीं रेड और वॉयलेट के बीच का रिस्पेक्टिव एब्जॉर्ब किया है तो आपको येलो और ग्रीन के बीच का कुछ ना कुछ कलर आपके कॉम्प्लेक्स का दिखाई देगा। लेकिन बेटा आपको इस, अ, व्हील से कुछ करना नहीं है, इस व्हील का हमारे पास कुछ काम नहीं होता है, इससे हम कभी कोई क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करते हैं, ठीक है। बस आपको पता होना चाहिए कि ऐसा एक कलर व्हील एग्जिस्ट करता है, बोर्ड्स में इसका आपको कोई खास यूज़ आने वाला है नहीं, ठीक है। बस पता होना चाहिए कि कलर का रीज़न क्या है। कलर का हमेशा रीज़न होता है प्रेजेंस ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन। आपको इस कॉम्प्लेक्स में अनपेड इलेक्ट्रॉन दिखाई दिया तो इसमें कलर होगा ही होगा। कलर क्यों हुआ? क्योंकि करस्पॉन्डिंग इसने मान लो कि मान लो बेटा इसने कुछ ब्लू कलर की रिस्पेक्ट, रिस्पेक्टिव लाइट को एब्जॉर्ब किया, ऊपर चढ़ा, एमिट करी उसने एनर्जी बाहर, तो आपका कलर ऑरेंज दिखाई देने लग गया। ऐसा आप इमेजिन कर लीजिए, ठीक है। तो डी एक्साइटेशन के टाइम पे it emits energy डी एक्साइटेशन के टाइम पर इट्स, इट एमिट्स एनर्जी, वो एनर्जी बेटा एमिट करता है एंड कलर इज शोन। तो आपको कॉम्प्लेक्स में क्या दिखाई देता है, कलर दिखाई देता है। ठीक है बेटा, सिर्फ सिंपल सी बात का आपको ध्यान रखना है कि आपके पास क्या होनी चाहिए, आपके पास होनी चाहिए अनपेड इलेक्ट्रॉन। अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन है तभी ऐसा होगा। ठीक है, ये है बेटा डीडी ट्रांजिशन का कॉन्सेप्ट, बस इतना ही ध्यान रखना है आपको, presence of unpaired electron, nothing else. इसे ही हम कहते हैं बेटा क्या, इसे ही हम कहते हैं डीडी ट्रांजिशन। लेकिन अब मैं आपको बोलूं कि क्या, अब मैं आपको बोलूं कि क्या मेरे पास जिंक प्लस टू में कलर होगा, क्या इसमें कोई किसी भी टाइप का कलर मुझे दिखाई देगा? तो आपका आंसर है बहुत बड़ा नो, क्योंकि आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगी that is argon three D ten, there is no unpaired electron, है ना। जिंक प्लस टू का कोई भी सॉल्ट हो, आपको कभी भी उसमें कोई कलर दिखाई नहीं देगा। ये सवाल मैंने आपको D and F block elements में भी कराया था, है ना। अब आपको समझ में आ गया होगा कि कलर वहाँ पर क्यों नहीं दिख रहा था। अब जैसे आपके पास कोई भी सॉल्ट है जिसमें स्कैंडियम प्लस थ्री है, है ना, तो उसमें भी आपको कलर नहीं दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ही बेटा क्या होती है, आर्गन होती है। तो there is, there is no D electron, कोई डी इलेक्ट्रॉन होता ही नहीं है बेटा, तो कहाँ से कलर दिखाई देगा, करेक्ट। तो ये ध्यान रहे। तो अगर आपके पास कलर नहीं दिख रहा है आपको, अगर आपको कलर नहीं दिख रहा है, कलर नहीं दिख रहा है, तो या तो बेटा आप हो सकते हो डी ज़ीरो या फिर आप हो सकते हो डी टेन। इन केसेस में आपको श्योरली कभी भी कलर नहीं दिखाई देगा। इन केसेस में बेटा आपको श्योरली कभी भी कलर नहीं दिखाई देगा। बाकी केसेस में फिर आपको देखना पड़ता है कि लीगेंड क्या है, कि भाई आपके पास पेयरिंग हो रही है नहीं हो रही है, फिर आपको बहुत सी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ता है, ठीक है। लेकिन D zero D ten electronic configuration की जब आप बात करेंगे तब आपको इस बात का ध्यान रखना है, तब बेटा आपको इस बात का ध्यान रखना है। <clears throat> चलो अब आते हैं अगली चीज़ पर। अब मैं आपसे एक चीज़ पूछती हूँ, मेरे पास एक कॉम्प्लेक्स होता है के एम एन ओ फोर, जो कि आपको पता है कि कौन से कलर का होता है, पर्पल, और बहुत ही डीप पर्पल होता है, बहुत ही इंटेंस पर्पल होता है, है ना। मैं आपसे बोलूं बेटा K two C R two O seven, तो वो क्या होता है? ऑरेंज होता है, और अच्छा खासा डीप ऑरेंज होता है। मैं तुमसे बोलूं बेटा K two C R O four, तो वो डीप येलो होता है। क्या होता है बेटा? Deep yellow. अब इनमें कलर की बात करते हैं तो तुम मुझे एक बात बताओ बेटा, ये कैसे टूटेगा? K positive, M N O four negative, यहाँ पर मैंगनीज अपनी प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, यानी कि उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में तो बेटा वो सिर्फ आर्गन ही बचा है, है ना। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना तो आप सीख गए हो, x plus four into minus two is equal to minus one, तो एक्स की वैल्यू कितनी बेटा? प्लस सेवन, है ना। इसका मतलब बेटा मैंगनीज में तो कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, डी जीरो है वो, फिर भी इसमें कलर है। बात समझ से नहीं आई है ना। अब यहाँ देखो ये कैसे टूटेगा, two K positive plus C R two O seven two negative, तो बेटा two x plus seven into minus two is equal to minus two, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा? एक्स की वैल्यू आपके पास आ गई कितनी? प्लस सिक्स, है ना। कितनी आ गई बेटा? प्लस सिक्स आ गई। तो chromium in the plus six oxidation state, वो भी बेटा कितना होता है? आर्गन होता है। वो भी सिर्फ और सिर्फ कितना होता है बेटा? Argon, only argon. सिमिलरली बेटा यहाँ पर भी, यहाँ पर भी ऐसे ही टूटेगा, two K positive C R O four two negative, so x plus four into minus two is equal to minus two, तो एक्स की वैल्यू कितनी बेटा? Plus six. Similarly chromium plus six will be argon. तो बेटा आपके सामने तीनों केसेस ऐसे हैं जिनमें कोई डी का इलेक्ट्रॉन नहीं है, कोई डी का इलेक्ट्रॉन नहीं है। तीनों केसेस ऐसे ही हैं बेटा जिसमें कोई डी का इलेक्ट्रॉन नहीं है, but still they are intensely coloured, है ना। There is no D electron, कोई डी इलेक्ट्रॉन नहीं है, स्टिल कलर है, और वो भी क्या, बहुत इंटेंस, बहुत ही डीप कलर है। कलर क्या है बेटा? बहुत ही ज्यादा डीप, इंटेंस। ऐसा क्यों होता है? अब इसका रीजन होता है बेटा, इसका रीजन होता है, यहां पर रीजन जो होता है दैट इज एल एम सी टी। पहले तो इसकी फुल फॉर्म देख लो बेटा, रीजन क्या होता है एल एम सी टी, जिसका मतलब होता है ligand to metal charge transfer, ligand to metal charge ट्रांसफर बेटा। क्या? Ligand to metal charge transfer. अब मैं आपको एग्जांपल लेकर समझाती हूँ M N O four negative का। देखो मैंगनीज है, इसका स्ट्रक्चर होता है बेटा कुछ इस तरीके से, है ना। ये होता है आपके पास M N O four negative का स्ट्रक्चर। अब आपको पता है बेटा इसके सारे के सारे डी ऑर्बिटल्स क्या हैं, एम्प्टी है, या आपके पास डी ऑर्बिटल की शेप होती है, ऐसा ही कुछ होता है बेटा आपके पास आपका मेटल का डी ऑर्बिटल, है ना। एक ही कोई मैं डी ऑर्बिटल बनाकर देख लेती हूँ। तो होता क्या है बेटा, आपके पास इसमें जो मैंगनीज है वो आपका सेंट्रल एटम है और सारे के सारे ऑक्सीजन क्या हैं आपके लीगेंड्स हैं यहाँ पर, है ना। जो कॉम्प्लेक्स बना हुआ है, ये जो कॉम्प्लेक्स आपके पास बना हुआ है, यहाँ पर मैंगनीज सेंट्रल एटम है और सराउंडिंग सारे के सारे ऑक्सीजन क्या है आपके लीगेंड है। तो लीगेंड का जो चार्ज है बेटा वो ट्रांसफर होता है मेटल के एम्प्टी ऑर्बिटल ऑफ डी में। मेटल है मैंगनीज, उसके पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल है, उसमें लीगेंड का चार्ज ट्रांसफर होता है, है ना। मैंगनीज के पास डब्बा बिल्कुल खाली था, थ्री डी भी जीरो है बेटा, है ना, आपको पता है फोर एस भी जीरो है और थ्री डी भी जीरो है। तो ये जो आप इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डाल रहे हैं ये थ्री डी में चली जाती है, किस में चली जाती है बेटा, एम्प्टी डी ऑर्बिटल में चली जाती है, और उसके बाद आपको आपके कॉम्प्लेक्स में क्या दिखाई देने लगता है, कलर दिखाई देने लगता है, ठीक है। आप कहो तो मैं इस चीज़ को दूसरे पेज पे बना लेती हूँ, ज़्यादा बेटर रहेगा। देखो क्या कहना चाहती है मैम, मैम कहना चाहती हैं कि जब आप ये कॉम्प्लेक्स बनाते हो, है ना, जब आप ये कॉम्प्लेक्स बनाते हो बेटा M N O four negative का, तो मैंगनीज आता है बीच में, दिस इज ओ नेगेटिव, और इस तरीके से आपके पास क्या आते हैं बेटा, तीन ऑक्सीजन, है ना। अब मेटल के पास क्या है, मेटल के पास है आपके पास ये डी ऑर्बिटल्स, और ये डी ऑर्बिटल क्या है, थ्री डी है, जो कि आपके पास क्या होता है, एम्प्टी होता है। थ्री डी होता है बेटा, क्या होता है, एम्प्टी होता है। ये लीगेंड बेटा अपना चार्ज इसके एम्प्टी ऑर्बिटल में क्या कर देता है, ट्रांसफर। इसी को ही हम बोल रहे हैं ligand to, ligand to metal charge transfer. साफ साफ दिख रहा है, ऑक्सीजन का जो चार्ज है वो मेटल के ऑर्बिटल में तुमने क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया है, है ना। अब तुम्हारे पास मैंगनीज के पास कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं था बेटा, मैंगनीज जो था वो प्लस सेवन में था, यानी कि उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थी argon four S zero three D zero. तो तुमने थ्री डी में इलेक्ट्रॉन्स को ट्रांसफर कर दिया, है ना। जैसे ही बेटा थ्री डी में इलेक्ट्रॉन जाएगा, है ना, ये negative charge of the ligand जाएगा, तो एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, तो तुम्हारे पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स मिल गए। तो फिर उसके बाद इसमें इंटरनली फिर डी डी ट्रांजिशन होने लग जाता है और आपको कलर दिखने लग जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रहे, हम ज़्यादा डीप में इस बारे में नहीं जाएंगे, बस इतना ही मैं बोलूँगी कि जैसे ही आपके पास ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं बेटा ऑक्सीजन के तो आपको कलर दिखाई देता है। इसलिए ये तीनों के तीनों केसेस जो होते हैं दे आर इंटेंसली कलर्ड। आपको बस ये तीनों केसेस ही ध्यान रखने हैं। कौन कौन से बेटा? K M N O four, K two C R two O seven and K two C R O four. Potassium permanganate, potassium dichromate, potassium chromate. लिख देती हूँ नाम, इसका नाम है बेटा पोटेशियम परमैंगनेट। क्या नाम है बेटा? पोटेशियम परमैंगनेट। और इसका नाम है बेटा पोटेशियम डाइक्रोमेट। और इसका नाम है बेटा पोटेशियम क्रोमेट। ये है बेटा इसके नाम, potassium permanganate, potassium dichromate, potassium chromate. ये हैं बेटा इनके नाम। तो आपको इनके कलर्स के रीजन याद होने चाहिए। Last but not the least, तो बेटा नेक्स्ट फैक्टर आपके पास क्या आता है? पोलराइजेशन। अब आपके पास आते हैं ये कलर्स। अब आपके पास क्या आते हैं बेटा? ये कुछ कलर्स, जैसे कि A G C L, A G B R, A G I, है ना। आप बचपन से पढ़ते हैं कि इनका क्या-क्या कलर्स रहते हैं। A G C L white होता है, A G B R yellow होता है, ए जी आई भी येलो होता है, लेकिन कलर की इंटेंसिटी लेफ्ट टू राइट बढ़ रही है, है ना। पहले येलो, पहले वाइट था, फिर येलो, फिर इंटेंस येलो, क्योंकि लेफ्ट टू राइट जा रहे हो बेटा तो कोवलेंट कैरेक्टर बढ़ रहा है। According to the Fajans rule, आपका जितना बड़ा एनायन का साइज होता है उतना ही ज़्यादा कोवलेंट कैरेक्टर होता है। यहाँ पर सब में कैटायन सेम है तो सब कुछ फजान्स रूल का कोवलेंट कैरेक्टर जो है वो एनायन के साइज पे डिपेंड करेगा। तो बेटा ये तीन फैक्टर्स होते हैं आपके पास जो आपको बताते हैं कि किसी भी कॉम्प्लेक्स के अंदर कलर हो सकता है तो कैसे हो सकता है। डीडी ट्रांजिशन, उसके बाद बेटा LMCT and then polarisation. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए यहाँ पर कौन है? आपका डीडी ट्रांजिशन। चलो बेटा अब डिस्कस करते हैं हम कुछ लिमिटेशंस ऑफ सीएफटी। कहता है the crystal field model is successful in explaining the formation, structures, colour and magnetic properties of coordination compounds to a large extent, है ना। अगर हम इनके अच्छी बातों की बात करें तो ये सब के सब आपके फर्स्ट पॉइंट हमें एक्सप्लेन करेंगे about the successful nature of this theory. However, from the assumptions that the ligands are point charges, it follows that anionic ligands should exert the greatest splitting effect. The anionic ligands actually are found at the low end of the spectrochemical series. अब तुम देखते हो हेलाइड सबसे लेफ्ट में है और सीओ सबसे राइट में है, है ना। कहता है कि अगर नेगेटिवली चार्ज लिगेंड है तो उसको स्प्लिटिंग ज़्यादा करनी चाहिए, है ना, क्योंकि नेगेटिवली चार्ज लिगेंड के सर के ऊपर ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज है, तो वो अंदर मेटल के प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन्स के साथ ज़्यादा रिपल्जन फील करना चाहिए, बट ऐसा तो नहीं होता। जो नेगेटिवली चार्ज लिगेंड्स है वो तो बल्कि आपके बहुत वीक माने जाते हैं, और जैसे जिन पर कोई चार्ज नहीं है वो यूजुअली स्ट्रॉन्ग माने जाते हैं। तो इस बात का कोई एक्सप्लेनेशन हमारे पास नहीं है, ठीक है बेटा। ये आपका पॉइंट टू है। फिर है further it does not take into account the covalent character of bonding. आपको पता है कि आपके crystal field theory में कंप्लीटली मेटल और लिगेंड के बीच में जो बॉन्डिंग है वो प्योरली इलेक्ट्रोस्टेटिक है, तो ये भी उसने कुछ नहीं बताया है ना। There are some weakness of the C F T, they are explained by ligand field theory. Ligand field theory आती है बेटा उसके बाद आपकी, that is not in your syllabus, even वो हम अपनी नीट और जेई में भी नहीं पढ़ते हैं, बट थोड़ा बहुत ही बस उसका कलर में ही रूल आता है जो भी आता है, ठीक है, ओके। तो ये है बेटा आपकी सारी की सारी आपकी लिमिटेशंस। अब आ जाओ बेटा कलर्स अब के बाद अपने क्वेश्चंस पे। Now we have to discuss some of the questions, so let's start with the discussion. Which of the following is correct arrangement of ligand in terms of the field strength. इन सब में से बेटा कौन सा जो है आपका आंसर रहेगा सही, कौन सा आंसर बेटा आपका सही रहेगा तो बताएंगे। सबसे पहले बेटा अगर सी एन नेगेटिव की बात करी जाए तो सी एन नेगेटिव हर हालत में सबसे स्ट्रॉन्ग लिगेंड होगा, तो ये ऑप्शंस तो आप पहले ही हटा दीजिए, है ना। अब अमोनिया है और एन सी एस नेगेटिव है और ऑप्शंस यहाँ पर सेम है, नहीं दो बार हमारा सी एल नेगेटिव आ गया है, तो उस हिसाब से बेटा आंसर तो वैसे आपका फर्स्ट ही होगा। यहाँ पर शायद ऑप्शन में दो बार चीज़ें वो हो गई हैं, कोई बात नहीं, बट ऑप्शन आपका फर्स्ट ही होगा। आपको मैंने स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज लिखवाई है, वहाँ से डायरेक्टली देख कर आंसर करना है और कुछ है ही नहीं। अब कहता है the complex ion which has only three D electrons in the central atom ion is, सिर्फ तीन ही बेटा डी इलेक्ट्रॉन्स है, सिर्फ तीन ही, तो कैसे पता चलेगा? अब देखो कोबाल्ट यहाँ पर क्या है बेटा, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो कितना argon three D eight four S two होता है बेटा, तो अब आपके पास कितना हो जाएगा थ्री डी सेवन। और ये जो है बेटा लीगेंड अमोनिया, मैंने आपको बताया था कि कोबाल्ट के प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट की तरह के साथ स्ट्रॉन्ग की तरह बिहेव करता है। ये हम ऑलरेडी क्लास में बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि ये स्ट्रॉन्ग की तरह बिहेव करता है। तो आप देख लीजिए थ्री डी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है कि नहीं, इसमें तो बेटा साफ साफ ही दिख रहा है थ्री डी सेवन है, तो ये तो आपका आंसर हो ही नहीं सकता, ठीक है। M N O four negative अभी आपने देखा था, मैंगनीज की ऑक्सीडेशन स्टेट बेटा प्लस सेवन होती है यहाँ पर, तो यहाँ तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आर्गन है, फोर एस जीरो है बेटा, थ्री डी जीरो है, कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं है डी का, तो किस बात का, है ना। अब यहाँ बात करते हैं बेटा iron plus three oxidation state में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शो करेगा आर्गन थ्री डी फाइव, ये बेटा वो क्या शो करेगा आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। और chromium C N six three negative में chromium is present in the plus three oxidation state, तो बेटा ये होगा आपके पास आपका आर्गन Three D three. Simple electronic configuration के हिसाब से आपको आंसर करना है और ये आपका आंसर हो जाएगा। This is the answer. आपको सिंपल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालनी है ऑक्सीडेशन स्टेट के हिसाब से, जिसमें बेटा डी थ्री इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगी, वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई भी डाउट किसी भी बच्चे को इसमें नहीं होना चाहिए। चलते हैं बेटा आगे। कहता है according to the crystal field theory del naught को क्या कहा जाता है? आपको बहुत अच्छे से पता है बेटा कि डेल नॉट का मतलब क्या होता है। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस ये होते हैं, उनका ये C F S C diagram होता है। ये जो स्पेस होता है बेटा उसको बोलते हैं हम, उस स्प्लिटिंग को हम बोलते हैं डेल नॉट. इसको हम बोलते हैं बेटा crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी। क्या बोलते हैं बेटा हम? Crystal field splitting energy. Crystal field splitting energy या फिर स्टेबलाइजेशन एनर्जी, दोनों शब्द सही हैं, आप जो यूज़ करना चाहते हो आप कर सकते हो, दोनों ही सही हैं। ठीक है बेटा, ध्यान रहेगा। अब आता है the shape of the complex specie will be the square planar if its coordination number is 4। Square planar है बेटा तो कोऑर्डिनेशन नंबर तो जाहिर सी बात है कि आपका क्या होगा, 4 ही होगा। हर हालत में बेटा 4 ही होगा कोऑर्डिनेशन नंबर। तो अगर आपके पास जो आपका कॉम्प्लेक्स है वो स्क्वायर प्लेनर है तो, अगर आपका कॉम्प्लेक्स स्क्वायर प्लेनर है तो ध्यान रहे। Central metal ion in the complex compound act as, हमेशा बेटा मैंने चैप्टर के बेसिक में ही आपको सिखा दिया था कि एक आपके पास मेटल होता है, एक आपके पास एल यानी कि लीगेंड होता है। लीगेंड अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मेटल को डोनेट करता है, है ना। जो डोनेट करता है वो आपका हमेशा यहाँ पे क्या कहलाएगा, लुईस बेस बेटा, क्योंकि लुईस बेस की ये पहचान है बेटा कि वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। और यहाँ पर एम क्या है बेटा, आपका मेटल। तो अगर इसको इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है तो ये क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो ये लुईस एसिड हो जाएगा बेटा। ये क्या हो जाएगा, लुईस एसिड। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट को हम लुईस एसिड के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? लुईस एसिड के नाम से। ठीक है बेटा, ध्यान रहे। नेक्स्ट सवाल, the increasing order of the crystal field splitting strength of the given ligands is. तो सीओ बेटा सबसे पहले आएगा, है ना, तो ये हटा दो, ये हटा दो, ऑप्शन ही हटा दो। फिर उसके बाद ये गलती कर दी ना बेटा, आंसर क्या आएगा, ये आएगा, है ना, ये गलती कर दी है, और ये भी पूरा ही गलत है, क्या ही बोले।
चलो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के हिसाब से आंसर है बेटा। The correct electronic configuration of a low spin state according to the crystal field splitting theory is the, अच्छा ये सिर्फ इतना ही पूछ रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कौन सी सही है या कौन सी गलत है, क्या पूछ रहे हैं आप? The correct electronic configuration in the low spin. देखो बेटा कुछ शब्द हैं जिनका हमें, जिन पे हमें ध्यान देना पड़ेगा। लो स्पिन स्टेट चाहिए तो ये लो स्पिन स्टेट के हिसाब से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही लग रही है मुझे, तो सही लग रही है, है ना बेटा। एक दो तीन चार सही है। ये तो बेटा गलत हो गई ना फिर, क्योंकि इसने तो आपका इलेक्ट्रॉन ऊपर भेज दिया, ये तीसरा लिखने के बाद ऐसे ऊपर भेज दिया, तो ये तो बेटा फिर आपका लो स्पिन हो ही नहीं सकता। अब यहाँ क्या होगा, टी टू में बेटा दो भर दिए और ई में भर दिया आपके दो, तो ये भी बेटा गलत हो गया। इसमें बेटा एक भर दिया और इसमें ये क्या कर दिया, ये क्या कर रहे हैं ये, इनको पता नहीं है क्या कि क्या करना है, कैसे कैसे ऑप्शन बना रखे हैं। Which complex of CO plus two will have the weakest crystal field splitting? देखो बेटा जब भी आपसे ऐसा सवाल आता है कि वीकेस्ट crystal field स्प्लिटिंग होगी, है ना, तो इसका मतलब वो आपसे बोल रहा है, सिंपल सी बात है कि ये जो गैप है ना बेटा, ये स्प्लिटिंग बहुत ज़्यादा नहीं होगी। इसका मतलब ये है बेटा कि वो आपसे कह रहा है कि ये बहुत ही कम होगी स्प्लिटिंग। इसको कम होने के आपको पता है बेटा, इसके ज़्यादा होने के सब रीजंस मैंने आपको लिखवाए हुए हैं, है ना। अगर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मेटल बहुत ज़्यादा होता है तो ये डल नॉट बहुत ज़्यादा होता है, है ना। अगर तुम्हारा ऑक्सीडेशन स्टेट मेटल का बहुत ज़्यादा होता है तो crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी ज़्यादा होती है। अगर तुम्हारा मेटल फोर डी का या फिर फाइव डी का होता है तो भी बेटा crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। सारे फैक्टर्स तुम्हें बताए थे मैंने। अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लीगेंड होता है, अगर बेटा स्ट्रॉन्ग लीगेंड होता है तो भी तुम्हारी crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी ज़्यादा होती है। तो इनमें से कोई भी उठा लो, है ना। इवन बेटा एक और बात का ध्यान रखना कि अगर तुम्हारे पास चिलेशन कॉम्प्लेक्स में तीन हो जाएं तो भी बेटा तुम्हारी crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है। अब ध्यान रहे, सबसे पहला this is the most important factor, है ना, these two are the most important factor, इन पर हमेशा ध्यान देना है। तो सबसे पहले सारे के सारे एलिमेंट थ्री डी के हैं, है ना, आप सारे के सारे एलिमेंट थ्री डी के हैं तो इस पर तो ध्यान ही नहीं देना, ये फैक्टर तो वैसे ही कट हो गया, है ना। अब सिर्फ और सिर्फ आंसर इसके हिसाब से दिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आंसर इसके हिसाब से दिया जाएगा। लिगेंड क्या है बेटा, ये स्ट्रॉन्ग है, cyanide is the strong ligand, ये बेटा वीक है।
ये चिलेशन कर रहा है, इस कॉम्प्लेक्स में क्या हो रही है, चिलेशन हो रही है। कितनी बेटा, तीन। तो यहाँ पर ये स्ट्रॉन्ग ही बिहेव करेगा। अगर चिलेशन तीन होती है तो लिगेंड स्ट्रॉन्ग हो जाता है। ये क्या है बेटा, वीक। अब मैं तुम्हें यहाँ पर crystal field स्प्लिटिंग का इवन ऑर्डर भी बताऊंगी, है ना। Crystal field स्प्लिटिंग का ऑर्डर भी बताएंगे हम यहाँ पर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना है, बहुत सी चीज़ें सीखोगे यहाँ से। Crystal field स्प्लिटिंग का ऑर्डर भी बताएंगे तुम्हें। सबसे पहले बेटा आंसर रहेगा तुम्हारा फर्स्ट, फिर रहेगा बेटा तुम्हारा आंसर सी, फिर रहेगा बेटा तुम्हारा आंसर डी, और फिर रहेगा बेटा तुम्हारा आंसर बी। ये तुम्हारा आंसर रहेगा सबसे पहले। तो सबसे पहले ध्यान देना है हमारे लीगेंड पे। सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लीगेंड कौन सा है यहाँ पर, साइनाइड। उसके बाद मेटल हटाए, ऑक्सीडेशन स्टेट, चिलेशन। उसके बाद तुम्हें किस पे ध्यान देना है, चिलेशन पे, ठीक है। उसके बाद किस पे तुमने देखा, चिलेशन पे। तीन चिलेशन हो रही है तुम्हारे पास किस में, इस कॉम्प्लेक्स में हो रही है ना बेटा तीन चिलेशन। ये कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर बना के दिखा दूं, cobalt E N three two positive. इधर देखो, किसी को इसका स्ट्रक्चर इमेजिन करने में परेशानी हो रही हो तो बेटा ई एन आपके पास क्या होता है, इथाइलिन डाई अमीन होता है। क्या होता है बेटा, इथाइलिन डाई अमीन होता है, जिसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, N H two C H two C H two N H two. ये बेटा इसका क्या होता है, स्ट्रक्चर होता है। अब आप कॉम्प्लेक्स बनाइए, ये कोबाल्ट हो गया है ना। इस तरीके से हमारे पास छह एरोज आएंगे बेटा। ये बेटा आपका हो गया का कॉम्प्लेक्स, एक चिलेट रिंग, दूसरी चिलेट रिंग एंड तीसरी चिलेट रिंग, है ना। तो अगर चिलेशन होती है ना बेटा तो हमेशा आपके कॉम्प्लेक्स में स्टेबिलिटी आती है, हमेशा चिलेशन की वजह से स्टेबिलिटी आती है। लेकिन अब तुम्हारे पास ना डाउट क्या आएगा बेटा, तुम ये तो जानते हो कि चिलेशन है तो स्टेबिलिटी आएगी, मैं हट के बेटा साइड में से लिख लेना। लेकिन बहुत से बच्चे ना बेटा इन फैक्टर्स को ऐसे अरेंज करने में बहुत परेशान रहते हैं, है ना। अरेंज करने में बेटा फैक्टर्स से बच्चे बहुत परेशान रहते हैं। <coughs> तो मैं तुम्हें बता देती हूँ कि सबसे पहले, सबसे पहले जो है मैं इनको नाम दे देती हूँ, एक दो तीन चार। सबसे पहले तुम ऑप्शन देखोगे सेकंड, फिर तुम देखोगे थर्ड, फिर तुम देखोगे फोर्थ और फिर तुम देखोगे फर्स्ट। ये तुम्हारा ऑर्डर होना चाहिए, हमेशा ऑर्डर होना चाहिए तुम्हारा crystal field स्प्लिटिंग के हिसाब से अरेंज करने के लिए।
Crystal field splitting के हिसाब से अरेंज करने के लिए ऑर्डर होना। सबसे पहले क्या देखा, मेटल किसका है, थ्री डी का है, फोर डी का है, फाइव डी का है। सब में मेटल किसका है बेटा, थ्री डी का है, ऑप्शन हट गया। लीगेंड कौन सा सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, लीगेंड सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सा है, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लीगेंड कौन सा है बेटा, साइनाइड है। फिर कौन सा है तुम्हारा, ई एन है। फिर बेटा तुम्हारा कौन सा है, वाटर है। और फिर कौन सा है बेटा तुम्हारा, क्लोराइड है। तो ये तो तुम्हारा हो गया लीगेंड, लीगेंड से हिसाब से आंसर तुमने अरेंज कर लिया। फिर क्या है, चिलेशन देखो, है ना, चिलेशन किस में है, इसमें है, ठीक है। बट ऑब्वियसली हमें स्ट्रॉन्ग लीगेंड के हिसाब से चलना है, क्योंकि तुमको मैंने सबसे पहले टू के बाद थर्ड लिखवाया है, तो लीगेंड की स्ट्रेंथ सबसे पहले ली जाएगी, है ना। और लीगेंड की स्ट्रेंथ और चिलेशन के हिसाब से भी बेटा आंसर सेम ही आएगा। ई एन चिलेशन कर रहा है और वो आपका नेक्स्ट ही है, है ना, वो आपका नेक्स्ट ही है। और उसके बाद लास्ट में ऑक्सीडेशन स्टेट है। ऑक्सीडेशन स्टेट तो बेटा सभी में ही सेम आएगी, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो सभी में ही आपके कोबाल्ट की सेम ही आएगी। It's a very important question, ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आना चाहिए। सबसे पहले मेटल देखना है, सेंट्रल मेटल एटम कौन है, कौन सी सीरीज का है। उसके बाद लीगेंड कौन सा स्ट्रॉन्ग है। अगर लीगेंड की स्ट्रेंथ के हिसाब से आंसर आ चुका है तो आंसर ऑलरेडी आ चुका है, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। हमारा यहाँ पर आंसर बेटा लीगेंड की स्ट्रेंथ के हिसाब से ही आ गया, तो हमें कुछ पढ़ना है ही नहीं किसी और चीज़ में, ठीक है, ध्यान देना है। उसके बाद बेटा in which of the following coordination entities the magnitude of del naught will be maximum. अब फिर से जिसमें बेटा crystal field स्प्लिटिंग मैक्सिमम होगी, जिसमें बेटा crystal field स्प्लिटिंग मैक्सिमम होगी उसी की ही crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी सबसे ज़्यादा होगी, है ना। स्प्लिटिंग एनर्जी ही तो होती है स्प्लिटिंग, और वो स्प्लिटिंग की जो वैल्यू होती है डेल नॉट हम लिखते हैं crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी, ठीक है। तो किस केस में सबसे ज़्यादा होगी, सबसे पहले क्या देखना है, मेटल कौन सी सीरीज का है, सभी में थ्री डी सीरीज का है, डन। सेकेंड चीज़ क्या देखनी है, लीगेंड। अब लीगेंड पे ध्यान दो, इनमें सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लीगेंड कौन सा है, साइनाइड है। फिर तुम्हारा कौन सा लीगेंड सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, अमोनिया है, है ना। फिर कौन सा लीगेंड है स्ट्रॉन्ग बेटा, ऑक्सलेट है। और फिर कौन सा स्ट्रॉन्ग है बेटा तुम्हारा, वाटर है, है ना। ये तुम्हारा लीगेंड के हिसाब से आंसर होना चाहिए, है ना। लीगेंड के हिसाब से बेटा तुम्हारा आंसर होना चाहिए। बट तुम्हें पता है कि इस कॉम्प्लेक्स में क्या होती है, चिलेशन। इस कॉम्प्लेक्स में क्या होती है बेटा, चिलेशन होती है। क्या होती है बेटा इस कॉम्प्लेक्स में, चिलेशन। तो ध्यान रहे, तो ध्यान रहे बेटा, कि आपके पास मैक्सिमम, मैक्सिमम जो आपकी crystal field स्प्लिटिंग होगी वो होगी बेटा आपके ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, cobalt C N six three negative. बस सिंपल सी बात है, आंसर आपका आ चुका है। लीगेंड भी देख लिया आपने, इसमें चिलेशन हो रही है, कैसे चिलेशन हो रही है किसी बच्चे को ये डाउट है तो मैं वो भी बता देती हूँ। ये आपका लीगेंड कौन सा है बेटा, C two O four two negative, यानी कि O negative, C double bond O, C double bond O, O negative. ये बेटा इसका बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर होता है <coughs> है ना, ये इसका क्या होता है बेटा, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर होता है। अब आप बना सकते हो कॉम्प्लेक्स, बना लो बेटा कॉम्प्लेक्स। ये बेटा आपका कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। तीन चिलेट रिंग है, वन टू थ्री, तो चिलेशन यहाँ पर तीन तीन है, ठीक है। The electronic distribution in DN coordination complexes depends on magnitude of crystal field splitting and pairing energy, the condition which favors the formation of high spin complexes. ये बेटा क्या है आपका, ये आपका क्या है, आपका लो स्पिन है, एक दो तीन चार, तो ये तो गलत हो जाएगा, ये भी गलत है बेटा। जब ये स्प्लिटिंग ज़्यादा होती है, जब ये स्प्लिटिंग ज़्यादा होती है, जब डेल नॉट ज़्यादा होता है, है ना, तभी आपका लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनता है। लेकिन वो तो आपसे हाई स्पिन की बात कर रहा है, तो ये आपका आंसर सही होगा। आपका ये जो गैप है ना बेटा, डेल नॉट कम है, काफ़ी कम है, crystal field स्प्लिटिंग काफ़ी कम है, तो आपका इलेक्ट्रॉन बड़े प्यार से ऊपर कूद सकता है, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बन सकता है, ठीक है। Among the following complexes, the one which shows the zero crystal field stabilization energy. Zero crystal field stabilization energy बेटा सिर्फ दो केसेस में आती है, D5 हाई स्पिन में और D10 में, चाहे लो हो चाहे हाई हो, बस इन्हीं दो केसेस में आपके पास crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी बेटा जीरो आती है। तो निकाल लो, यहाँ पर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी बेटा थ्री डी फाइव, है ना, यहाँ आपके पास आ जाएगी बेटा थ्री डी एट, और ये आपका लो स्पिन ही होगा, सॉरी ये बेटा आपका हाई स्पिन होगा, क्योंकि आपका लीगेंड क्या है, वीक है, water is a weak ligand.
तो ये आपका हाई स्पिन ही बनेगा, है ना। ये बेटा आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी आपके पास थ्री डी सेवन, और ये आपके पास क्या हो जाएगी बेटा थ्री डी फोर। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, है ना। कोबाल्ट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होती है बेटा? कोबाल्ट की होती है argon three D eight four S two, तो प्लस टू होगा तो दो इलेक्ट्रॉन्स निकाल लेना तो थ्री डी एट बच जाओगे। कोबाल्ट की फिर से कितनी होती है बेटा? कोबाल्ट की होती है three D seven four S two. कितनी होती है बेटा? Three D seven four S two. Cobalt is three D seven four S two, तो ये थ्री डी सेवन बचेगा बेटा, है ना। और इसमें तीन इलेक्ट्रॉन्स और निकल जाएंगे तो थ्री डी सिक्स बचेगा। मैंगनीज आपके पास होता है बेटा argon three D five four S two, ठीक है। तो तीन इलेक्ट्रॉन्स निकालोगे तो थ्री डी फोर बचेगा। Answer will be option number first. Three D five मिलते ही बेटा आंसर तो आपका आ ही गया है, ठीक है। चलते हैं आगे। <clears throat> अब कहता है बेटा platinum N H three four two positive has what type of a structure. अब ध्यान रहे बेटा, निकल होता है, पैलेडियम होता है, प्लैटिनम होता है, है ना, ये तीनों एलिमेंट्स होते हैं। इनके ग्रुप की जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है N minus one D eight N S two, ऐसी इनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है, है ना। अब तुम्हें पता है बेटा कि ये एलिमेंट थ्री डी का है, ये फोर डी का है और ये किसका है बेटा, फाइव डी का है, है ना। अब ये जो दोनों सीरीज होती हैं फोर डी फाइव डी की सीरीज, हमेशा ये क्या बनाते हैं बेटा, हमेशा ये क्या बनाते हैं, लो स्पिन कॉम्प्लेक्सेस बनाते हैं। ये मैंने आपको कहाँ पे पढ़ाया है, जब मैंने आपको फैक्टर्स डिस्कस करे थे crystal field theory के लेक्चर वन में, है ना। फैक्टर्स हमने जब डिस्कस करे थे तो मैंने आपको बताया था कि कभी भी एलिमेंट फोर डी और फाइव डी का आता है, हमेशा जो आपके कॉम्प्लेक्सेस बनेंगे वो लो स्पिन ही बनेंगे, है ना। तो बेटा जब लो स्पिन बनेंगे तो अब प्लैटिनम जो है यहाँ पर वो अपनी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में प्रेजेंट है, है ना। तो अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी बेटा, यहाँ कौन सी नोबल गैस आती है, आर्गन, क्रिप्टन, जेनन। तो ये क्या होता है बेटा, जेनन होता है। Three D, four D, five D, तो five D eight four S two होगा तो ये फाइव डी एट बच जाएगा बेटा, किसमें, प्लैटिनम प्लस टू की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। कितना बच जाएगा बेटा, फाइव डी एट बच जाएगा, है ना। यही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है आपके पास प्लैटिनम की। अगर प्लैटिनम की चाहिए बेटा तो वो आपके पास होती है xenon five D eight four S two, है ना। लेकिन आपको तो प्लैटिनम प्लस टू चाहिए तो फाइव डी एट हो गई। तो भरो बेटा, भरना स्टार्ट करो। ये आपके पास आपके डी ऑर्बिटल्स हैं। <coughs> तो ये है बेटा आपके पास five D, this is six S, this is six P. तो कितने इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे आपके पास? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, इतने इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे बेटा, फाइव डी एट। अब आपको पता है कि लो स्पिन है तो आपको क्या करानी पड़ेगी? पेयरिंग करानी पड़ेगी। लो स्पिन है बेटा तो आपको क्या करानी पड़ेगी? पेयरिंग करानी पड़ेगी। पेयरिंग कराइए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, पेयरिंग करा दी। अब क्या पूछ रहे हैं, कौन सा स्ट्रक्चर होगा? तो बना लो बेटा, समझ रहे हो ना, पेयरिंग करा के मैं तुम्हें वीबीटी करा रही हूँ तो तुम्हें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए बेटा किसी भी तरीके का। अब तुम्हें पता है लीगेंड आएँगे, तुमको डब्बे खाली चाहिए, तो बेटा डब्बे खाली अपन कर रहे हैं, है ना, कर लिए अपन ने डब्बे खाली, क्या परेशानी, आराम से बिठाओ। तो क्या आएगी बेटा? Hybridisation <coughs> D S P two, hybridisation आएगी बेटा डी एस पी टू, यानी कि आपका कॉम्प्लेक्स क्या बन जाएगा? स्क्वायर प्लेनर, स्क्वायर प्लेनर। ठीक है बेटा, ध्यान रहेगा हर बच्चे को। चलिए अब चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब कहता है कि for which of the following complexes type of ions, for which of the following type of ions is the number of unpaired electrons in octahedral complexes fixed at the same number as in the free ion, no matter how weak or strong the ligand is. ठीक है बेटा, ये आपसे ये कह रहा है, ये कह रहा है बेटा कि अगर आपका लिगेंड वीक हो या स्ट्रांग हो, इस बात से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी सी एफ एस सी की वैल्यू सेम ही रहनी है, है ना। ध्यान से सुनना है। For which of the following type of ions is the number of unpaired electrons in octahedral complexes fixed है as the same number as in the free ion, no matter चाहे वीक रखो तुम लीगेंड चाहे रखो तुम स्ट्रॉन्ग। तुम्हें बताया था मैंने बेटा कि डी वन के लिए, डी टू के लिए, डी थ्री के लिए, डी एट, डी नाइन और डी टेन, इनके लिए, इन सभी के लिए तुम्हारी जो सी एफ एस सी होती है, crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी की वैल्यू जो होती है बेटा, वो आपके पास क्या रहती है, वो आपके पास रहती है बेटा सेम, है ना। तो D three will be the answer, और कुछ करना ही नहीं है, वो मैंने आपको एनर्जी के टाइम पे निकाल के दिखा दिया था।
अब चलते हैं बेटा, अब कहता है कि टाइटेनियम का ये कॉम्प्लेक्स कलर्ड है जबकि स्कैंडियम का ये कॉम्प्लेक्स कलरलेस है, ऐसा क्यों होता है? अब देखो बेटा, जो आपके पास कॉम्प्लेक्स है titanium H two O six plus three, इसमें टाइटेनियम की प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के हिसाब से जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आती है बेटा वो आती है आर्गन थ्री डी वन। क्या आती है बेटा? Electronic configuration argon three D one. तो इसका मतलब बेटा इसके पास प्रेजेंस ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन है, इसके पास बेटा प्रेजेंस ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसलिए ये कलर शो करता है, इसलिए बेटा ये कलर शो करता है। लेकिन अगर मैं तुमको बोलूँ स्कैंडियम का जो कॉम्प्लेक्स ये बना के तुम्हें पूछ रहे हैं, scandium H two O plus three, plus six वाला है ना, अगर बेटा तुम इस कॉम्प्लेक्स की बात करते हो तो इसमें स्कैंडियम तो प्लस थ्री में है और उसमें तो बेटा उसके पास कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं होता, वहाँ पर फोर एस जीरो होता है, थ्री डी भी जीरो होता है, फोर एस जीरो और थ्री डी जीरो। तो यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन है ही नहीं बेटा, यहाँ पे जो आपका अनपेड इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, एब्सेंट है। तो इस वजह से कलर होगा ये कॉम्प्लेक्स, इस वजह से बेटा ये कॉम्प्लेक्स में कलर प्रेजेंट होगा, इस कॉम्प्लेक्स में कलर नहीं होगा, इसमें कलर होगा, इसमें कलर नहीं होगा। ठीक है, ये बेटा बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ऐसे सवाल आपसे बोर्ड्स में बहुत हद तक चांस है कि पूछे जा सकते हैं, बहुत हद तक चांस है। अब देखो बेटा, determine the correct order of the stability of the complexes, है ना, स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्सेस से सवाल पूछा जा रहा है। अब ध्यान से सुनना है, जब भी बेटा कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी की बात की जाती है, मैंने तुम्हें लेक्चर वन में बताया था बेटा कि कॉम्प्लेक्स जो है स्टेबल होता है, जब कॉम्प्लेक्स बेटा स्टेबल होता है तो कब कब स्टेबल हो सकता है, है ना, जब ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मेटल क्या हो बेटा, ज़्यादा हो, <clears throat> या फिर आपका जो लीगेंड क्या हो बेटा वो स्ट्रांग हो, तब भी आपका स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनता है। <clears throat> या फिर बेटा क्या हो, आपका मेटल किसका हो, या तो फोर डी का हो या फाइव डी का हो, ये हम लेक्चर वन में डिस्कस कर चुके हैं, है ना, फैक्टर्स के अंदर। या फिर बेटा आपके कॉम्प्लेक्स में क्या हो, चिलेशन हो। ये सभी के सभी फैक्टर्स के हिसाब से आप अपने कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी बताते हैं, है ना, आप अपने कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी बताते हैं। जो भी कॉम्प्लेक्स स्टेबल होते हैं वो यूजुअली हमेशा लो स्पिन होते हैं और उनको इनर्ट के नाम से जाना जाता है। ज़्यादातर किसके नाम से बेटा, इनर्ट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब सबसे पहला ऑप्शन देखो, सबसे पहला ऑप्शन देखो बेटा, कहता है आपसे F E H two O six, F E E N whole thrice and F E ये बेटा E N di N whole twice, है ना, थ्री पॉजिटिव। तो पहला ऑप्शन है बेटा आपसे कहता है F E H two O six plus three. ये बेटा ऑप्शन हटा दो क्योंकि ये फैक्टर ये तुमसे पूछा नहीं जाएगा, क्योंकि ये थोड़ा क्वेश्चन हमने कहीं और से उठाया है, थोड़ा हायर लेवल क्वेश्चन है, बट बोर्ड्स के लिए यही दोनों ऑप्शन रहेंगे। ये थोड़ा लीगेंड आपका चला जाएगा बाइडेंटेट में, तो वहाँ से सवाल आता नहीं है बोर्ड्स में, तो उसको कंसिडर करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप बस इन्हीं को ही ले सकते हो, ठीक है। तो अब इसमें देखो बेटा, ये क्या है आपका ऑक्सीजन डोनर है, और ये बेटा आपका क्या है, नाइट्रोजन डोनर है, है ना। ये बेटा ऑक्सीजन डोनर और ये क्या है आपके पास नाइट्रोजन डोनर। तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि किसकी लिगेंड फील्ड स्ट्रेंथ क्या होती है, ज़्यादा होती है, है ना। तो इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, तो बी की स्टेबिलिटी बेटा ए से क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। बी की स्टेबिलिटी बेटा ए से क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। आपका ऑप्शन नंबर वन हो गया। अब टू देखो बेटा, कोबाल्ट है ना। अब यहाँ पर तुम्हें क्या डिफरेंस दिखाई दे रहा है, ये बेटा प्लस टू है <coughs> और ये बेटा क्या है, प्लस थ्री है। तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मेटल ज़्यादा होती है तो लीगेंड बेटा मेटल के पास ज़्यादा अप्रोच करता है, है ना। तो आपके पास स्टेबल कॉम्प्लेक्स बनता है। अगर लीगेंड मेटल के पास जाए या मेटल लीगेंड के पास जाए, दोनों में से कोई एक भी अगर हमारा इस बॉन्ड को बनाने की कोशिश कर रहा है किसी भी तरीके से, तो आपका स्टेबल कॉम्प्लेक्स ही बनेगा। मैं लास्ट क्लास में ये सब चीज़ें आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ। थर्ड आता है बेटा, अब ये एक है बेटा आपके पास nickel H two O six two positive and बेटा nickel N H three six two positive and nickel N O two six four negative, है ना। अब आपको इसमें बेटा बताना है, तो यहाँ पर सभी में जो मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस टू ही है बेटा। यहाँ पर भी निकल प्लस टू में है। यहाँ पर हमने जो आंसर किया है बेटा वो किसके बेसिस पे किया था, ऑक्सीडेशन स्टेट के बेसिस पे किया था। यहाँ पर भी बेटा निकल किस में है, प्लस टू में है, और इवन यहाँ पर भी निकल बेटा प्लस टू में ही आएगा। एन ओ टू नाइट्रो होता है, चार्ज उस पर कितना होता है, माइनस वन, तो सब में बेटा आपके पास ऑक्सीडेशन स्टेट सेम ही आएगी, ठीक है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ आंसर करना है लीगेंड की स्ट्रेंथ के हिसाब से।
किसके हिसाब से बेटा? लीगेंड की स्ट्रेंथ के हिसाब से आपको आंसर करना है। तो सबसे ज़्यादा आपके पास हो जाएगा बेटा आपका लीगेंड की स्ट्रेंथ के हिसाब से आपका आंसर हो जाएगा थ्री टू वन। यहाँ पर नाइट्रो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लीगेंड है, फिर अमीन बेटा, और फिर आपके पास कौन सा आपका वाटर। तो ये आंसर हो जाएगा स्टेबिलिटी ऑफ द कॉम्प्लेक्स में, है ना। किस किस ऑर्डर में किस किस को देखना होता है वो सब मैं तुम्हें सिखा चुकी हूँ, कोई भी डाउट तुम्हें अब नहीं होना चाहिए, सब सीख लिया है बेटा तुमने। अब आते हैं अगले सवाल पे। <coughs> कहता है बेटा अगला सवाल कि on increasing order, uh, correct increasing order for the wavelength of the absorption in the visible region for the complexes of cobalt plus three. अब तुमसे जब भी ऐसे सवाल पूछे जाते हैं वेवलेंथ वाले, जब भी बेटा ध्यान रखना तुमसे सवाल पूछे जाएंगे ऐसे वेवलेंथ वाले, तो तुम ध्यान रखना एनर्जी क्या होता है, एच म्यू होता है, यानी कि एनर्जी क्या होता है, एच सी बाय लैम्डा होता है, यानी कि energy inversely proportional to wavelength होता है। और यहाँ पर जो हम एनर्जी ले रहे हैं वो एक्चुअली हम crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी ले रहे हैं। तो जिसमें सबसे ज़्यादा आपका, जिसमें सबसे ज़्यादा स्प्लिटिंग होगी, यानी कि जिस कॉम्प्लेक्स में सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी, है ना, उसी कॉम्प्लेक्स की सी एफ एस सी सबसे ज़्यादा होगी, crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी उसी में ही सबसे ज़्यादा होगी, है ना बेटा। तो आपको सबसे पहले क्या ध्यान देना है, आपको सबसे पहले क्या ध्यान देना होता है बेटा, सबसे पहले आपको ध्यान देना होता है कि मेटल कौन सी सीरीज़ का है। तो सभी में ही आपको पता है थ्री डी सीरीज़ है। फिर आप ध्यान देते हैं कि आपका लीगेंड का स्ट्रेंथ क्या है, है ना, लीगेंड का स्ट्रेंथ क्या है। तो आपको पता है बेटा ये आपका क्या है, नाइट्रोजन डोनर है, ये भी बेटा आपका क्या है, नाइट्रोजन डोनर है, और ये बेटा लेकिन आपके पास क्या है, ऑक्सीजन डोनर है, है ना। तो जिसकी सी एफ एस सी सबसे कम होगी उसी की ही वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी, है ना बेटा। ये हमारे पास जो ऑर्डर है ये वेवलेंथ के ऑर्डर है बेटा, ऐसे है। अच्छा ये इंक्रीजिंग ऑर्डर बोल रहे हैं, ऐसे ऑर्डर्स हैं बेटा ये, ठीक है। तो बेटा अगर इसकी सी एफ एस सी सबसे कम है तो इसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होगी, है ना। इसकी सी एफ एस सी सबसे कम हो नहीं सकती, इसकी भी नहीं हो सकती, इसकी भी नहीं हो सकती, क्योंकि ये नाइट्रोजन डोनर है। नाइट्रोजन डोनर है तो बेटा स्ट्रॉन्ग है, है ना। लीगेंड में नाइट्रोजन डोनर स्ट्रॉन्ग होता है बेटा, है ना, और ऑक्सीजन डोनर वीक होता है। ये हम ऑर्डर लिख रहे हैं, crystal field stabilization energy, splitting, सब कुछ। नाइट्रोजन डोनर लीगेंड बेटा स्ट्रॉन्ग होते हैं तो उनके केस में आपकी सी एफ एस सी ज़्यादा होती है।
है ना बेटा। तो ध्यान रहे जिसकी सी एफ एस सी ज़्यादा उसकी वेवलेंथ सबसे कम, है ना। इसमें वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है तो इसमें सी एफ एस सी सबसे ज़्यादा है। अब तुम, तुम्हें पता है कि दोनों ही नाइट्रोजन डोनर है, लेकिन इसमें क्या आ गई है, इसमें आ गई है बेटा चिलेशन। तो चिलेशन की वजह से इसमें स्टेबिलिटी और स्प्लिटिंग दोनों ही थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। किसकी वजह से बेटा, चिलेशन की वजह से स्टेबिलिटी और स्प्लिटिंग दोनों ही थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। ये बात आपको ध्यान रहे, बस इतनी सी चीज़ है, ध्यान रखना, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर हमने crystal field स्टेबलाइजेशन एनर्जी से जुड़ी हर चीज़ कर ली है। अब आपको किसी भी टाइप का कोई भी डाउट इन के स्पेसिफिक क्वेश्चंस में नहीं होना चाहिए। आप घर पे जाएंगे, उठाओ बेटा NCERT और सॉल्व करना स्टार्ट करो। मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा क्वेश्चन है जो आपका crystal field theory से नहीं होगा। आराम से आप कर लोगे, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बस ये है कि नोट्स को अच्छे से देखना और सॉल्व करना, ठीक है बेटा। Thank you so much for attending the lecture.